Good evening.
Good evening sir.
Good evening Prashant ji.
Good evening sir. Good evening sir.
Good evening, good evening,
Good evening sir.
good evening.
Sir तब तो एक चीज़ पूछनी थी मुझे ओशन करंट्स में।
हाँ जी बताएं।
जैसे मैंने कल लेक्चर्स पूरे कर लिए, तो जैसे आपने इसमें केल्विन करंट बताई थी जो आपकी इधर से हाँ।
केल्विन, हाँ हाँ, केल्विन करंट।
<clears throat> तो सर ये जो आपकी जो इसमें क्या कहते हैं इक्वेटोरियल करंट्स होती हैं, आपने बोला ना कि जैसे पहले जब आप इंडियन ओशन पढ़ा रहे थे उसमें कि ये इसमें के मिल जाती है फिर मूव करती है anti clockwise in southern hemisphere and clockwise in northern hemisphere.
हाँ हाँ हाँ, ठीक है। हम्म हम्म
तो सर जो इसमें आपने कुछ नाम लिए थे, जैसे वो केल्विन करंट मिल गई आके, तो जो मेन जो करंट जिसमें वो काउंटर बैक कर रही है आपका, जब वो टेम्परेचर का डिफरेंस होता है, जब समर्स नॉर्दर्न समर्स बताया था आपने और नॉर्दर्न विंटर्स बताया था कुछ इस तरीके से,
हम्म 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 हम्म
तो जब वो करंट वापस आके मिलती है, रिबाउंड होती है, तो उस टाइम पे उसका नाम मतलब वो इक्वेटोरियल करंट ही रहेगा ना?
हम्म। हाँ, इक्वेटोरियल करंट डोमिनेट कर रही है ना, तो जो मेन करंट होगी, जो बड़ी करंट होगी, उसी का नाम हो जाता है फिर।
ठीक है।
हाँ
और से ये जो ये अगुलास करंट जो बोलते हैं इधर क्या कहते हैं साउथ अफ्रीका के जो नीचे से आती है, शायद से जो निकलती है,
हाँ हाँ, साउथ अफ्रीका नीचे की तरफ जाती है, आती नहीं है, ऊपर से नीचे जाती है।
हाँ जाती है मेडागास्कर के बीच से।
हाँ।
हम्म हम्म। तो इसका नाम ये अगुलास किस बेस पे बताया था आपने?
आ, साउथ आ, जो वो कॉन्टिनेंट है, वहां पर एक है केप अगुलहास, है ना, तो उस केप अगुलहास के नाम पे उसका नाम अगुलहास करंट पड़ा है।
ठीक है। और सर टेम्परेचर और प्रेशर का थोड़ा मुझे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि जब टेम्परेचर लो है तो प्रेशर हाई कैसे है?
ये आज आपको क्लियर हो जाएगा अभी, क्योंकि अभी जब हम लोग विंड पढ़ेंगे तो उस विंड पे भी वही कंसेप्ट लगेगा।
ठीक है सर।
हाँ जी।
सर बाकी प्री के लिए मतलब सिर्फ इनका यही आएगा ना, कहाँ कौन सी जलधारा कहाँ से निकलती है और गर्म है या ठंडी, सिर्फ इतना ही है।
प्री पे जनरली अभी तक तो यही पूछते हैं, लेकिन अगर कॉम्प्लिकेट करना चाहेंगे तो थोड़ा डीप भी जा सकते हैं प्रशांत जी,
जी सर।
है ना। और क्योंकि हम लोग तो सिविल सर्विसेज का एग्जाम दे रहे हैं तो हमको कंसेप्चुअली तो स्ट्रांग होना ही पड़ेगा, है ना। तो बेटर है दोनों के लिए, वहां भी पूछ सकता है, तो अगर थोड़ा डीप आ जाएगा तो आप थोड़ा सा कटिंग इस पे रहेंगे, है ना।
और सर एक डाउट होता है, जैसे ये गल्फ बोलते हैं, जैसे बंगाली खाड़ी हो गई, जैसे गल्फ ऑफ स्टेट होता है और लाइक बे ऑफ बंगाल होता है, तो ये डिफरेंस है कैसे प- ये इसमें तो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि ये बे ऑफ बंगाल क्यों बोलते हैं, गल्फ स्ट्रीम कैसे बोलेंगे, मतलब इनका ये जो गल्फ और बे किस वजह से यूज हो रहा है?
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
Good evening sir.
Good evening Atul ji, कल नहीं थे आप?
सर बाहर थोड़ा गया था सर।
ठीक है। आप, हाँ, गुड इवनिंग अभिषेक जी। आ, अभिषेक जी, मैं ये जो गल्फ और बे का कंसेप्ट है थोड़ा सा बताऊंगा अभी, जब हम लोग ओशियन जो रिसोर्सेज है ना, जब वहां पर आएंगे तो मैं इसको प्रॉपरली वहां पर एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है।
ठीक है। ठीक है।
हाँ जी, बस इस टॉपिक के बाद उसी को हम लोग देखेंगे।
तो फिर शुरू करते हैं। हाँ, अभिषेक जी का कल एक डाउट था। अभिषेक जी, आपका कल एक डाउट था ना कि पोलर्स पे ईस्टर्लीज और वेस्टर्लीज वाला, वो क्लियर हुआ था या नहीं हुआ था?
अ, सर हो गया।
हाँ, चलिए, नहीं हुआ होगा तो वो आज क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आज हम लोग वही सब कं-, जो कंटेंट है, वही जो चीजें वही पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम लोग अब पढ़ेंगे विंड्स, और विंड्स के बाद का एक और टॉपिक है हमारे पास जो फिजिकल ज्योग्राफी का लास्ट टॉपिक है, साइक्लोन। फिजिकल ज्योग्राफी का जो लास्ट टॉपिक है साइक्लोन, वो भी हम लोग इसी के साथ कनेक्ट करके पढ़ेंगे। ठीक है, एक सेकंड।
जी sir.
Good evening sir.
तो उस कंटेक्स्ट में फिर हमारा ये एक तरीके से लास्ट टॉपिक ही चल रहा है। सुनील जी,
जी सर।
कहाँ थे आप लोग?
सर कल तो जरूर मैं नहीं था क्लास में।
हाँ चलिए, रहा करिए, अच्छा लगता है ना।
शायद। हाँ सर, लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि क्योंकि अकेले होने की वजह से कई सारे काम हो जाते हैं।
चलिए खैर वो तो अनफोर्सिन कंडीशंस हैं, वो तो खैर उस पर भरोसा वो नहीं है, तो मेरे साथ भी हो जाता है, सबके साथ हो जाता है।
तो जी जी।
अच्छा ठीक है, चलिए तो आज हम लोग बात करेंगे विंड्स की।
जी जी।
विंड्स में हम लोग, अ, क्योंकि साइक्लोन को भी यहीं पर कर, इंक्लूड करके ही पढ़ेंगे। ठीक है, साइक्लोन में आपकी जो बारिश वगैरह है वो भी आ जाएगी। तो, अ, शुरुआत हम लोग बेसिकली टॉपिक है इंपॉर्टेंट, वो कौन-कौन से यहाँ पर हम मोटे तौर पर क्या-क्या कवर करेंगे। हम लोग विंड्स को देखेंगे, सेकंड, विंड्स को देखेंगे। आ, विंड्स में हम लोग देखेंगे air pressure, pressure belts, winds, planetary winds और लोकल विंड्स, एयर मास यानी कि वायु राशियाँ, एयर मासेस वायु राशियाँ, और इसके बाद सीधे हम लोग आ जाएँगे कहाँ पर, साइक्लोन पे। ठीक, तो एक चीज और यहाँ पर देखने वाली है कि यूपी PCS की अगर हम लोग बात करें तो यूपी PCS में अभी तक इस टॉपिक से अगर कोई सवाल आया है तो केवल एयर मासेस से आया है और साइक्लोन से आया है। साइक्लोन से तो कई बार सवाल आए हैं और यहाँ पर एयर मासेस से आए हैं। अभी इस वाले पोर्शन से अभी कोई सवाल फिलहाल नहीं आया है, लेकिन अभी अटेम्प्ट ही कितने हुए हैं, अभी तो हमारे पास आ, मुश्किल से पांच अटेम्प्ट हुए हैं, यानी कि पांच पेपर हुए हैं। तो उसका मतलब ये नहीं है कि पांच अटेम्प्ट में नहीं आया तो नहीं आएगा, हो सकता है इसी साल आ जाए। तो हमें सभी चीजों को ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। तो विंड्स जो प्लानिटरी विंड्स हैं, जैसे हम लोगों ने ट्रेड विंड्स की बात की थी, वेस्टर्लीज की बात की थी, तो ऐसे विंड्स को प्लानिटरी विंड्स कहते हैं। और पिछली क्लास में आ, ये थोड़ा सा डाउट हुआ था कि पोलर्स पोल्स पे विंड किस तरफ बहती है, और साथ ही साथ अगर वो डाउट नहीं भी होता तो हम लोग को ये पता होना चाहिए कि कोई विंड अगर बह रही है तो किसी डायरेक्शन में क्यों बह रही है, इसका कारण हमको पता होना चाहिए। ठीक, आगे बढ़ने से पहले एक डायग्राम मैं बना रहा हूं, उसको आप अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए, फिर उसी डायग्राम के बेसिस पे हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास थोड़ी सी बड़ी बना लेते हैं, अच्छा बड़ी कर लेंगे इसको बाद में। ये अगर हमारे पास अर्थ है, ठीक, ये हमारी अर्थ है, समझ लीजिए कि अर्थ ही है, और यहां पर हमारा इसका ये इक्वेटर है, यानी कि ये क्या है, जीरो डिग्री अक्षांश या जीरो डिग्री लैटिट्यूड है। ठीक, इस जीरो डिग्री लैटिट्यूड पे अलग-अलग Pressure Belts पाई जाती हैं। कैसे बनती हैं देखेंगे, पहले केवल डायग्राम देख लें। एक प्रेशर बेल्ट हमारे पास यहां पर पाई जाती है, ठीक है, एक प्रेशर बेल्ट हमारी यहां पर पाई जाती है, क्योंकि इक्वेटर पर है इसलिए इसको बोलते हैं इक्वेटोरियल Pressure Belt. इक्वेटर पे जो प्रेशर बेल्ट है वो लो प्रेशर बेल्ट होती है, तो इसको हम लोग बोलते हैं equator, equatorial low pressure belt, या हिंदी में इसको बोलेंगे विषुवतीय निम्न दाब पेटी। ठीक, ये जो प्रेशर बेल्ट है ये पांच डिग्री लैटिट्यूड से लेके पांच डिग्री नॉर्दर्न लैटिट्यूड से पांच डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड के बीच में फैली होती है। ठीक, इक्वेटर जीरो पे है, इसके पांच डिग्री इधर और पांच डिग्री इधर तक इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट आपकी फैली हुई होती है। इसके बाद जो अगली बेल्ट है हमारे पास वो है एक और प्रेशर बेल्ट हमें मिलेगी। ये प्रेशर बेल्ट जो है ये 30 डिग्री से 35 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में मिलती है और इसको बोलते हैं सब ट्रॉपिकल प्रेशर बेल्ट। यहां पर प्रेशर हाई होता है, हाई क्यों होता है अभी समझेंगे। Sub tropical high pressure belt, या इसको बोलते हैं उपोष्ण उच्च दाब पेटी। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मिल रही है, सेम यही हमको साउदर्न हेमिस्फीयर में भी मिलेगी, दक्षिणी गोलार्ध में भी मिलेगी। दक्षिणी गोलार्ध यानी कि साउदर्न हेमिस्फीयर में भी ये 30 से 35 डिग्री लैटिट्यूड में ही मिलेगी और यहां पर भी इसको वही बोलेंगे, सब tropical high pressure belt. इसके बाद ऊपर जब हम लोग चलेंगे तो यहां पर एक और बेल्ट हमको मिलेगी। ये पतला थोड़ा हुआ जा रहा है क्योंकि रफली बन रहा है ना। ये बनी, मिलती है 6 डिग्री से 65 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में और ये भी एक लो प्रेशर बेल्ट है। तो क्योंकि ये पोल्स के पास में है, ध्रुवों के पास है, इसको बोलते हैं sub polar low pressure belt, यानी कि उप ध्रुवीय निम्न दाब पेटी। साउदर्न हेमिस्फीयर में भी सेम यही हमको मिलेगी, 60 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड से 65 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड तक, और यहां पर भी इसका सेम नाम होगा, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट। इसके बाद बिल्कुल पोल्स पर दोनों तरफ, south pole as well as north pole पर हमको मिलती है पोलर हाई प्रेशर बेल्ट, यानी कि ध्रुवीय उच्च दाब पेटी, पोलर हाई Pressure Belt. इसको बना लीजिए अच्छी तरीके से, फिर हम लोग आगे चलते हैं। ये बीच में आप ध्यान रखिएगा, ये बीच में क्या है, ये बीच में इक्वेटर है जीरो डिग्री लैटिट्यूड पे। तो बिल्कुल जैसे नॉर्थ में है वही रेप्लिकेट कर रहा है साउथ में, मतलब ठीक वैसा ही आपको साउथ में मिल रहा है। साउथ में भी thirty to thirty five degree southern latitude पर वही पेटी है, वही बेल्ट है जो यहाँ पर है, और सेम प्रेशर है, यहाँ पर भी low pressure sorry high pressure है, यहाँ पर भी हाई प्रेशर है। ऐसे ही फिर सिक्सटी फाइव टू सिक्सटी में यहाँ पर भी और यहाँ पर भी लो प्रेशर बेल्ट मिल रही है, और पोल्स में भी हाई प्रेशर बेल्ट मिल रही है। को कर लीजिएगा तो मुझे बता दीजिएगा, तो हम लोग आगे चलेंगे। बन गया सभी लोगों का?
जी सर।
ठीक, किसी का छूटा तो नहीं? चलें आगे इसको हटा के। अभी अभी अरविंद जी बस इस चित्र को बना लीजिए, यहीं से शुरुआत की है। अरविंद जी नोट कर लीजिएगा तो बता दीजिएगा मुझको, आगे चलेंगे। ठीक है, ठीक है, अब आगे हम लोग चलते हैं। अब इस जो भी डायग्राम आपने बनाया है इसको अपने सामने रखिएगा, समझते हुए हम लोग एक एक बेल्ट को समझते हुए चलेंगे। लेकिन उसके पहले हम लोग बेसिकली ये पढ़ क्या रहे हैं, तो हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं, शुरुआत हम लोगों ने किस टॉपिक से की है, शुरुआत हम लोगों ने करी है प्रेशर बेल्ट से।
आगे के टॉपिक्स को समझने के लिए जरूरी है कि पहले हम लोग इस टॉपिक को समझ लें। तो हम लोग सबसे पहले पढ़ रहे हैं Pressure Belts, जिनका डायग्राम मैंने आपको पहले बना दिया। हिंदी में बोलते हैं इसको दाब पेटियां, या और स्पेसिफिकली बोले तो वायु दाब पेटियां इसको हम बोलते हैं। ठीक, आराम से समझ समझ के चलिएगा कि क्योंकि ये अब आगे के जितने भी कंसेप्ट हैं, विंड्स के कंसेप्ट हो जाएं, चाहे आपका साइक्लोन का कंसेप्ट हो जाए, उसमें इन प्रेशर बेल्ट की इंपॉर्टेंस आएगी ही आएगी। ठीक, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग समझ लें कि बेसिकली प्रेशर का मतलब क्या है। तो प्रेशर का मतलब यहाँ पर बेसिकली है एयर प्रेशर से, या और स्पेसिफिकली बोले तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। एटमॉस्फेयर पे अगर हम जो जमीन से ऊपर का हिस्सा सब देखें तो वो क्या है, वो हमारा एटमॉस्फेयर। और एटमॉस्फेयर हमारा किससे बना हुआ है, एयर से बना हुआ है, हवा ही तो है एटमॉस्फेयर में, है ना। और हवा क्या है, अलग-अलग गैसों का मिश्रण है, धूल का मिश्रण है, वेपर का उसमें, आ, मिश्रण है। तो ये एयर से बना हुआ है। और हम जानते हैं कि हवा का भी अपना एक वजन होता है, होता है कि नहीं होता है? हवा का भी अपना एक वजन होता है। तो इस हवा के इस वजन को, आ, जो के वजन की जो सबसे पहले जो बात जिस व्यक्ति ने की थी उस व्यक्ति का नाम था ग्यूरिक। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में सबसे पहले बोलने वाले व्यक्ति का नाम था ग्यूरिक। ठीक, तो ग्यूरिक ने हमको एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में बताया था। और इस एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में बताया तो ग्यूरिक ने था, लेकिन सबसे पहले उसको मेजर करने वाला व्यक्ति कौन था? मेजर्ड बाय, सबसे पहले यानी कि फर्स्ट मेजर करने वाला ये व्यक्ति था Evangelista, Evangelista Torricelli, E V A N G E L I S T A, Evangelista Torricelli. कोई कोई इवांजेलिस्टा भी बोलता है, इटालियन था। 1643 में इसने सबसे पहले एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर किया था मरकरी की सहायता से। वैसे ही जैसे हम लोग लगभग आज मेजर करते हैं बैरोमीटर। बैरोमीटर तो आप लोग जानते होंगे ना, एक ग्लास की ट्यूब होती है, उसमें पारा भरा होता है, यानी कि मरकरी भरा होता है। तो उसी मरकरी की सहायता से कुछ ऐसे ही तरीके से उसने सबसे पहले 1643 में, अ, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर किया था। कहां पर? पीसा में, जहां पर पीसा की मीनार है, टस्कनी का इलाका जो इटली का है, वहां पर।
ठीक है, क्लियर। अब आगे चलते हैं। तो अब इन्होंने बता तो दिया ग्यूरिक ने कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर जैसी चीज होती है, और इवानगेलिस्टा टोरिसेली ने उसको 1643 में मेजर करके भी बताया। तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अगर डिफाइन करने को कहा जाए तो हम इस एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कैसे डिफाइन करेंगे? तो हिंदी में अगर हम लोग इसको बोलें तो हिंदी में इसको डिफाइन कैसे करेंगे? पृथ्वी के इकाई क्षेत्रफल पर वायु या वायु राशि के पड़ने वाले भार या दाब को एटमॉस्फेरिक प्रेशर या वायु दाब कहते हैं। अब ये इकाई क्षेत्रफल अपनी सहूलियत के हिसाब से कुछ भी हो सकता है, एक सेंटीमीटर स्क्वायर, एक इंच स्क्वायर भी हो सकता है। तो एक मानक भी बनाया गया है, तो उस मानक में एक सेंटीमीटर लिया गया है कि एक इंच लिया गया है कि एक मीटर लिया गया है, वो भी हम हम लोग देखते हैं। तो पृथ्वी के इकाई क्षेत्रफल पर वायु या वायु राशि के पड़ने वाले भार या दाब को वायु दाब कहते हैं। हिंदी में समझ में आ गया क्या होता है?
Yes sir.
ठीक। अब अगर इसको इंग्लिश में डिफाइन करना हो तो इंग्लिश में कैसे डिफाइन करेंगे? इंग्लिश में इसको डिफाइन कर लेते हैं। इंग्लिश में इसकी डेफिनेशन है एयर प्रेशर या atmospheric pressure is defined as total weight of a mass of column of air above per unit area at sea level. इसको यहाँ पर भी जोड़ लेते हैं समुद्र तल पर। हमेशा इसको समुद्र तल के बेस पर मापा जाता है कि सी लेवल के बेस पर इसको मापते हैं। तो air pressure is defined as total weight of a mass of column of air above per unit area at sea level. Hindi यही हो गई लगभग कि समुद्र तल पर पृथ्वी के प्रति इकाई क्षेत्रफल पर वायु या वायु राशि के पड़ने वाले भार या दाब को वायु दाब कहते हैं। क्लियर?
ठीक है,
Yes sir.
यानी कि इसका जो मानक है वो किस पर मापा गया है? समुद्र तल पर मापा गया है। ठीक, अब अगर हम देखें तो कुछ फैक्ट्स हैं, उनको ध्यान रखिएगा कि सी लेवल पर, यानी कि समुद्र तल पर, समुद्र तल पर जो एयर प्रेशर, मैं अब एयर प्रेशर को या एटमॉस्फेरिक प्रेशर को एपी लिखूंगा, चल जाएगा ना? ठीक है, तो सी लेवल पर जो एयर प्रेशर होता है वो 14.7 पाउंड होता है पर स्क्वायर इंच। 14.7 पर स्क्वायर इंच होता है, या अगर इसको हम ग्राम्स में मापें तो ये होता है 1034 ग्राम पर स्क्वायर सेंटीमीटर, लगभग 1 केजी के आसपास हर एक सेंटीमीटर पर दबाव पड़ रहा है। तो इस समय हम लोगों के शरीर के हर हिस्से पर 1 किलो, हर एक सेंटीमीटर के हिस्से पर हवा का जो दाब है वो 1 किलो के बराबर है। ठीक है, अगर ये दाब कम हो जाएगा तो हमारे जो नसों में बहने वाला खून है वो नसों को फाड़ के बाहर आ जाएगा। ठीक, अभी वो बैलेंस है, खून का दबाव जो अंदर से बाहर की तरफ पड़ रहा है और बाहर जो एयर प्रेशर डाल रही है वो दोनों बैलेंस कर रहे हैं, इसीलिए खून जो है हमारे शरीर के अंदर बह रहा है। अगर एयर प्रेशर कम हो जाएगा तो हम शरीर से बाहर खून बहाने लगेंगे अपना। ठीक, तो 14.7 पाउंड पर स्क्वायर इंच या 1034 ग्राम पर स्क्वायर इंच ये सी लेवल पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। अच्छा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर कैसे करते हैं? एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करते हैं, एक यंत्र होता है, एक उपकरण होता है, ग्लास का बना हुआ उपकरण होता है जिसमें ये ग्लास ट्यूब होती है, पतली सी होती है तो मैंने मोटी सी बना दी, ग्लास ट्यूब होती है जिसमें क्या भरा होता है, फिल्ड विद मरकरी, यानी कि पारा। पारा इसलिए भरते हैं क्योंकि पारा जो है वो कांच की दीवारों पर चिपकता नहीं है, इसीलिए इसमें पारा भरते हैं और लगभग एक्यूरेट ये हमको मेजरमेंट देता है। ठीक है, अब यहां पर इसको इससे मेजर करते हैं और इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है बैरोमीटर। ठीक, क्लियर, समझ में आ गई बात?
अब इस बैरोमीटर में पारे की ऊंचाई कितनी है उसके आधार पर हम यहाँ पर मापते हैं कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है। अब इस पारे की ऊंचाई को तो किलोग्राम या ग्राम या पाउंड में तो माप नहीं सकते, इसको तो हमें सेंटीमीटर या इंच वगैरह में ही मापना होगा, है ना। ठीक है, तो यहाँ पर इसको मापने के लिए सेंटीमीटर या इंच के आधार पर मापने के लिए यहाँ पर एक यूनिट बनाई गई है जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापती है। उस यूनिट का नाम है मिलीबार, जिसको शॉर्ट में हम लोग क्या बोलेंगे, एमबी, मिलीबार या एमबी बोलते हैं। और पॉइंट वन इंच की ऊंचाई जो होती है वो बराबर होती है 3.4 मिलीबार के। बैरोमीटर में पॉइंट वन इंच की ऊंचाई तक अगर पारा बढ़ा है तो हम कहेंगे 3.4 एमबी का उसके ऊपर एयर प्रेशर पड़ रहा है। क्लियर? यानी कि एक इंच बराबर 34 मिलीबार। क्लियर? ये बातें समझ में आ रही हैं आप लोगों को?
जी सर। जी।
ठीक है, तो अगर इसमें एक इंच ऊंचा चढ़ गया तो 34 मिलीबार का पारा मतलब प्रेशर बढ़ा है, ये हम मापते हैं।
जी सर।
तो अब यहाँ पर अगर हम एक बैरोमीटर लेके सी लेवल पर चले जाएँ तो सी लेवल पर जाने पर जो प्रेशर होगा वो कितना होगा, ग्राम और उसमें तो देख लिया, बैरोमीटर के पॉइंट ऑफ व्यू से कितना होगा, तो एट सी लेवल ये होता है लगभग 1013.25 मिलीबार, लगभग 1013 मिलीबार ये आप बैरोमीटर की माप होती है। इंचेस में देखें तो ये होता है 29.92 इंचेस या 76 सेंटीमीटर अप्रॉक्सीमेटली। ये सी लेवल पर बैरोमीटर की इतनी ऊंचाई तक पारा होगा, और अगर उसको मिली बार में देखें तो इतना होगा 1013.25 मिली बार। तो ये प्री के लिए आपके इंपॉर्टेंट है कि समुद्री तल पर बैरोमीटर का जो सूचकांक होगा वो कितने एमबी पर होगा। समुद्र तल पर बैरोमीटर का सूचकांक या बैरोमीटर इंडिकेट करेगा 1013.25 मिलीबार का प्रेशर। बैरोमीटर के पारे की ऊंचाई कितनी होगी तो इंचेस में वो 29.92 इंचेस होगी, और अगर सेंटीमीटर्स में देखें तो लगभग 76 सेंटीमीटर्स के आसपास बैरोमीटर में पारे की ऊंचाई होगी। क्लियर? ठीक है, समझ में आई बात आपको यहां तक?
जी सर।
ठीक, लेकिन ये जो मेजरमेंट्स हैं, ये मेजरमेंट्स कैसे हैं? ये स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स हैं, यानी कि मानक मेजरमेंट्स हैं। और मानक मेजरमेंट्स हमेशा किस कंडीशंस पे लिए जाते हैं? स्टैंडर्ड कंडीशंस पर लिए जाते हैं। तो स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स हैं जो स्टैंडर्ड कंडीशंस पर लिए जाते हैं। तो ये जो भी सी लेवल पर मेजरमेंट निकाले हैं जियोग्राफर्स ने, वैज्ञानिकों ने, वो निकाले हैं उन परिस्थितियों में जब टेम्परेचर कितना हो, 15 डिग्री सेंटीग्रेड हो, और किस लैटिट्यूड पर निकाले हैं, 45 डिग्री के लैटिट्यूड पर निकाले हैं। ठीक, यानी कि समुद्र तल पर एक स्टैंडर्ड जो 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 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा वो 15 डिग्री सेंटीग्रेड पर 45 डिग्री लैटिट्यूड पर मापा है जियोग्राफर्स ने और उसको आइडियल माना है, और वो कितना आया है 1013.25 मिलीबार या ऊंचाई में 29.92 इंचेस या 76 सेंटीमीटर्स। आदर्श, आप गाड़ी खरीदते हैं तो गाड़ी का माइलेज आदर्श परिस्थितियों में निकालते हैं कि भाई गाड़ी आपकी 80 का माइलेज या एवरेज देगी, लेकिन देती है क्या नहीं, कम ज्यादा हो जाता है क्योंकि वो उन्होंने आदर्श परिस्थितियों में निकाला है। तो यही इन्हीं आदर्श, इन्हीं स्टैंडर्ड कंडीशंस पर ये आया है, और ये तभी इतना आएगा जब 45 डिग्री लैटिट्यूड पर आप मापेंगे और उस समय वहां का टेम्परेचर 15 डिग्री सेंटीग्रेड हो, अदरवाइज ऊपर नीचे भी हो जाता है। ठीक, क्लियर? आगे चलें फिर।
जी।
Yes sir.
अब अर्थ में कई सारी जगहों का जो प्रेशर है वो एक समान हो सकता है, तो वो लाइन, सेकेंड, लाइन जो सेम एयर प्रेशर वाले एरियाज को कनेक्ट करती है उस लाइन को बोला जाता है आइसोबार या समदाब रेखा। आइसोबार या समदाब रेखा, यानी कि lines joining the places of equal pressure at sea level are called isobars. Lines joining the places of equal pressures at sea level are called isobars या समदाब रेखा। ये सवाल आया है कि आइसोबार किसे कहते हैं, प्री में शायद आया था किसी एग्जाम में, यूपी के ही एग्जाम में किसी ने पूछा गया था। ठीक है, अब प्रेशर जो है किसी भी जगह का वो कई सारी परिस्थितियों पर डिपेंड करता है। वो डिपेंड करता है किन किन चीजों पर, वो डिपेंड करता है वहां की ऊंचाई कितनी है। सी लेवल से ऊपर जाएंगे तो प्रेशर बदल जाएगा, सी लेवल से नीचे जाएंगे तो प्रेशर बदल जाएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर बदल जाएगा, टेम्परेचर घटेगा तो भी प्रेशर बदल जाएगा। तो अगर हम ऊपर की तरफ जाते हैं, यानी कि ऊंचाई बढ़ने पर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर या जो एयर प्रेशर है वो कम होता है। ऊपर जाने पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, यानी कि सी लेवल से हम जितना ऊपर चलते चले जाएंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर उतना ही ज्यादा कम होता चला जाएगा। कोई बता सकता है इसका कारण क्या है?
सर गे, सर गैसों की डेंसिटी कम होती है ना।
हाँ, क्योंकि ऊपर जैसे हम लोग जाएंगे वैसे ही हमारे पास जो एयर है उस एयर की डेंसिटी जो है वो कम होने लगेगी, वो क्या होने लगेगी, विरल होने लगेगी, उसकी सघनता कम होने लगेगी, हवा कम डेंस हो जाएगी। और कम डेंस हो जाने पर उसका जो प्रेशर है वो क्या होता चला जाएगा, कम होता चला जाएगा। और साथ ही साथ ऊपर जैसे चले जाएंगे तो ऊपर बढ़ने पर जो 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 हवा का भार है वो भी तो कम होता जाएगा, हमारे ऊपर अब कम हवा का भार पड़ेगा, है ना। ठीक है, तो ऊंचाई बढ़ने पर एयर प्रेशर जो है वो कम होता है। क्यों? क्योंकि हवा जो है वो अब कम डेंस होती चली जाती है जितना भी हम ऊपर जाएंगे। और यहां पर ये बताया गया है कि हर समुद्र तल से 600 फीट ऊपर जाने पर, हर 600 फीट पर, हर 600 फीट पर आपका जो आ, एयर प्रेशर है वो 3.54 मिलीबार, या अगर हम इसको बोलें तो 0.1 इंच कम होता है। यानी कि 600 फीट की ऊंचाई पर जाएंगे तो 3.4 एमबी आपके ऊपर जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा। ठीक है, तो ऊंचाई पर जाने पर कितना कम होता है, हर 600 फीट पर 3.4 मिलीबार का कम होता चला जाता है। लेकिन ये जो चेंज आता है ये केवल 1800 फीट ऊपर जाने तक ही होता है, क्योंकि उसके बाद जो है वो हवा और डेंस होने लगती है और डेंस होने पर इतना उसका इम्पैक्ट थोड़ा सा कम हो जाता है। तो ये जो 3.4 एमबी वाली कंडीशन है वो 600 से मतलब 1800 फीट तक ही वो अप्लाई करती है। ठीक है, लेकिन फिर भी अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप यही आंसर देंगे कि हर 600 फीट पर 3.4 एमबी के रेट से कम होता जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ठीक है, क्लियर। तो प्रेशर कम हो रहा है तो अगर ये हमारे पास अर्थ है तो अर्थ में हम ऊपर जाएँगे तो एल्टीट्यूड बढ़ने पर यानी कि ऊंचाई बढ़ने पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होगा, कम होगा। तो अगर हम वर्टिकल मूवमेंट कर रहे हैं ऊपर की तरफ तो एयर प्रेशर कम होगा, लेकिन अगर हम हॉरिजॉन्टल मूवमेंट कर रहे हैं, धरती की सतह पर ही एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहे हैं, या हम अगर समुद्र तल पर ही हैं तो समुद्र तल पर मान लीजिए कि हम पॉइंट ए पर हैं जहाँ पर टेम्परेचर 15 डिग्री सेंटीग्रेड और हम 45 डिग्री लैटिट्यूड पर हैं जहाँ पर जो एयर प्रेशर है वो 1013 मिली बार है। अगर हम यहाँ से मूव करके पॉइंट बी पर चले जाएँगे और हम अभी भी समुद्र तल पर ही हैं तो क्या यहाँ पर प्रेशर बदलेगा? हम समुद्र तल पर ही उसी ऊंचाई पर है, हमारी ऊंचाई नहीं बढ़ी, हम उसी ऊंचाई पर हैं, तो क्या बी पॉइंट पर ए से चले जाएँगे तो क्या प्रेशर बदलेगा?
बदलेगा सही कंडीशन ऐसा नहीं होगी।
हम्म,
बदल जाएगा सर वो पृथ्वी जो घूम रही है उसकी वजह से भी तो परिवर्तन आएगा सर उसमें।
पृथ्वी के घूमने से प्रेशर पर फिलहाल, क्योंकि हम तो उसी ऊंचाई पर है ना, यहाँ पर बेसिकली हाँ पृथ्वी के घूमने का फर्क पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर मेजर जो फर्क पड़ेगा वो पड़ेगा किसका, टेम्परेचर डिफरेंस का। अगर यहाँ का टेम्परेचर डिफर कर रहा है तो टेम्परेचर के डिफर करने की वजह से जो टेम्परेचर जो जो प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, वो बदल जाएगा। अच्छा, अभी यहाँ पर एक चीज और देख लेते हैं कि जो प्रेशर है उस प्रेशर में डिफरेंस क्यों आएगा। अभिषेक जी ने बिल्कुल बताया सही। तो प्रेशर, एयर प्रेशर में जो चेंजेस आते हैं वो किन किन चीजों की वजह से आते हैं? तो एक तो एल्टीट्यूड की वजह से आता है, यानी कि ऊंचाई की वजह से आता है। दूसरा टेम्परेचर में चेंज होने की वजह से आता है, एयर सर्कुलेशन की वजह से आता है, रोटेशन ऑफ अर्थ यानी कि धरती के घूर्णन या धरती के घूमने की वजह से एयर प्रेशर में चेंजेस आते हैं, और हवा में वहाँ की वाटर वेपर कितनी है, वाष्प कितनी है, उस वाष्प की उपस्थिति या उस वाष्प की मात्रा की वजह से भी एयर प्रेशर में चेंजेस होते हैं। लेकिन जो मेजर चेंज होता है क्षैतिज रूप से चलने पर धरती की सतह पर, वो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से होता है, लेकिन बाकी जो फैक्टर्स हैं जो यहाँ पर लिखे हैं वो भी इम्पैक्ट डालते हैं।
क्योंकि ये धरती है और एक ही चीज पर बहुत सारी चीजें असर डाल रही हैं, किसी एक चीज से कोई एक चीज प्रभावित नहीं होती, बहुत सी चीजें मिलकर असर डालती हैं, जिनमें कोई चीज ज्यादा असर डालती है, कोई चीज कम असर डालती है। तो एयर प्रेशर इन सभी चीजों की वजह से प्रभावित होता है। क्लियर? ठीक है। अब जैसा मैंने बताया कि ऊपर बढ़ने पर तो, ऊपर की ओर जाने पर तो टेम्परेचर घटेगा, लेकिन अगर हम क्षैतिज मूव कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टली मूव कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, तो यहाँ पर टेम्परेचर में चेंजेस आने की वजह से टेम्परेचर घट, एयर प्रेशर घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है। तो यहाँ पर एक चीज है जिसका नाम है प्रेशर ग्रेडियंट। हिंदी में इसको बोलेंगे शायद दाब गुणांक। ये क्या होता है? ये होता है rate of change of pressure per unit horizontal distance, यानी कि क्षैतिज रूप से एक इकाई दूरी तय करने पर दाब में जो परिवर्तन आता है उसे प्रेशर ग्रेडियंट बोलते हैं। यानी कि क्षैतिज दिशा में चलने पर या क्षैतिज रूप से प्रति इकाई दूरी पर दाब में आने वाला परिवर्तन प्रेशर ग्रेडियंट कहलाता है। ठीक,
सर इसे शायद दाब प्रवणता बोला जाता है।
हाँ, दाब प्रवणता, ये गुणांक मैंने गलत लिख दिया, दाब प्रवणता, इंग्लिश में प्रेशर ग्रेडियंट, हिंदी में दाब प्रवणता। ठीक है, यहां तक कोई समस्या तो नहीं? ठीक है, अब हम लोग एयर प्रेशर समझ चुके हैं। अब लोग आते हैं प्रेशर बेल्ट पे, जो डायग्राम हम लोगों ने देखा था शुरुआत। किसी को कंफ्यूजिंग तो नहीं लग रहा है? आसानी से समझ में आ रहा है? जितनी बातें बताई वो सारी क्लियर हो गई हैं।
संगीता जी क्लियर है ये? वैशाली जी?
Yes sir. तो ये जो दाब प्रवणता है ये हॉरिजॉन्टली जो ऊपर जा रहा है उसी की बात कर रहा है
Yes sir.
नहीं नहीं, हॉरिजॉन्टली क्षैतिज, ऊपर जाने को वर्टिकल बोलेंगे।
ना? क्षैतिज रूप यही वाला ना जो टेम्परेचर की वजह से वो हो रहा है।
क्षैतिज हॉरिजॉन्टल, धरती से ऊपर जाएंगे तो ये वर्टिकल है, ऊर्ध्वाधर है, और जमीन पर ही एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो ये क्षैतिज मूवमेंट है, हॉरिजॉन्टल। ठीक है, जैसे हम कानपुर से लखनऊ चले गए या दिल्ली से कलकत्ता चले गए तो ये क्षैतिज मूवमेंट कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल मूव कर रहे हैं।
हम्म, ठीक।
ठीक है संगीता जी,
सर आपने इसमें ये बताया ना अ, जैसे कि क्षैतिज रूट में अगर हम जाएंगे तो टेम्परेचर घट भी सकता है बढ़ भी सकता है क्योंकि टे, वो वो टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा।
बढ़ भी सकता है, हाँ बिल्कुल सही,
और और जब हम ऊर्ध्वाधर जाएंगे तो तो वो एक डेफिनेट है कि टेम्परेचर घटेगा ही घटेगा।
घटेगा, हाँ जी बिल्कुल।
अच्छा ओके।
अच्छा, अब आगे चलते हैं और जो डायग्राम मैंने बताया था उसको आप अपने सामने रख लीजिएगा और एक एक करके हम लोग पेटियों को या बेल्ट्स को समझना शुरू करते हैं कि आखिरकार वो बेल्ट बनती कैसे है। ठीक है, तो मैं फिर एक बार डायग्राम बना ले रहा हूं। यहां पर हमारे पास ये इक्वेटर है जीरो डिग्री लैटिट्यूड पर, ठीक, और हम ये जानते हैं कि इक्वेटर पर जो सन है वो सीधे सर पर चमकता है, इस पर बिल्कुल परपेंडिकुलर होता है, लंबवत होता है इक्वेटर पर, है ना। और इक्वेटर पर जो टेम्परेचर है वो बेसिकली सबसे ज्यादा होगा, क्यों? क्योंकि जो सूर्य की किरणें होंगी वो इक्वेटर पर क्या होंगी, बिल्कुल सीधी पड़ती हैं। ये बात तो आपको क्लियर होगी, पहले से पता होगी कि विषुवत रेखा पर या भूमध्य रेखा पर सूर्य बिल्कुल भूमध्य रेखा के लंबवत चमकता है या भूमध्य रेखा के बिल्कुल परपेंडिकुलर चमकता है, और सूर्य की जो किरणें हैं वो इक्वेटर पर बिल्कुल सीधी गिरती हैं, इसलिए इक्वेटर पर जो टेम्परेचर है वो धरती के अन्य इलाकों की अपेक्षा कंपेरेटिवली क्या होता है, ज्यादा होता है। अभी हम सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन की बात नहीं करेंगे, हम बस ये मानेंगे कि वो यहीं पर रहता है। ठीक है, क्लियर। तो अगर सन बिल्कुल यहीं पर रहता है तो यहां पर टेम्परेचर क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। टेम्परेचर क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। अच्छा, इसके पहले एक चीज, अ, मैं आपको बता दूं, इससे थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाए कि पूरी पृथ्वी की अगर बात करें तो पृथ्वी पर टोटल सात Pressure Belts हैं। पृथ्वी पर टोटल सात प्रेशर बेल्ट हैं। इन सात में कुछ ऐसी हैं जो हाई Pressure Belts हैं और कुछ ऐसी हैं जो लो Pressure Belts हैं, जहां पर लो प्रेशर होता है। ठीक है, क्लियर। तो कुछ हाई Pressure Belts हैं और कुछ लो प्रेशर बेल्ट होती हैं, और टोटल जो बेल्ट है वो हमारी सात है। इन सातों को हम लोग देख चुके हैं। वापस आ जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हमने देखा कि सूर्य की किरणें जो हैं वो सीधी इक्वेटर पर पड़ती हैं, तो यहाँ का टेम्परेचर हो जाएगा ज्यादा।
ज्यादा।
ठीक, अभी अभिषेक जी ने मुझसे पूछा था कि टेम्परेचर ज्यादा होने से प्रेशर कम क्यों हो जाता है। ठीक, तो यहाँ पर जब टेम्परेचर ज्यादा हो जाएगा तो टेम्परेचर के ज्यादा होने से जो हवा होगी वो गर्म होगी कि ठंडी होगी?
गर्म।
हवा गर्म होगी। जब कोई चीज गर्म होती है तो बेसिक साइंस का कंसेप्ट है, चीज गर्म होने पर फैलती है या सिकुड़ती है?
फैलती है।
फैलती है। हवा गर्म होगी, गर्म होने से यह क्या करेगी? एक्सपैंड करेगी। गर्म होने से जब ये एक्सपैंड करेगी तो ये हवा हल्की हो जाएगी कि भारी हो जाएगी?
हल्की हो जाएगी।
ये हवा क्या हो जाएगी? हल्की हो जाएगी। जब हवा हल्की हो जाएगी तो ये नीचे की तरफ बैठेगी कि ऊपर की तरफ उठेगी?
ऊपर की तरफ।
ऊपर की तरफ। गर्म हवा का गुब्बारा ऊपर जाता है ना, तो ये हवा कहाँ जाएगी? ये हवा ऊपर की तरफ जाएगी। तो अभी यहाँ पर हवा है और यहाँ की हवा जब ऊपर की तरफ जाने लगी तो यहाँ पर प्रेशर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हवा को जो दबाव पड़ रहा था वो हवा के ऊपर उठने की वजह से क्या हो जाएगा? हवा के फैलने, क्योंकि हवा यहाँ पर क्या हो गई? कम डेंस हो गई, फैल गई और ऊपर उठने लगी, तो यहाँ पर प्रेशर क्या हो जाएगा? ज्यादा हो जाएगा कि कम हो जाएगा?
Low pressure.
Low pressure हो जाएगा। यानी कि हम इसको क्या बोल सकते हैं कि जब टेम्परेचर बढ़ा तो प्रेशर क्या हो गया? लो हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, तो यहाँ पर इक्वेटर में तो यही हो रहा है। तो इक्वेटर पे टेम्परेचर ज्यादा है, ज्यादा टेम्परेचर की वजह से हवा वहां की गर्म होगी, हवा गर्म होने से एक्सपैंड करेगी, हल्की हो जाएगी और हल्की होकर वो क्या करेगी? ऊपर उठेगी, और ऊपर उठने से यहाँ का जो प्रेशर होगा वो क्या हो जाएगा। और ये जो सिचुएशन अराइज होती है ये इक्वेटर के दोनों तरफ पांच डिग्री लैटिट्यूड के एरिया में होगी, इधर भी पांच डिग्री और इधर भी पांच डिग्री। तो यहाँ पर पांच डिग्री नॉर्थ से लेके पांच डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड तक एक लो प्रेशर का एरिया डेवलप हो जाएगा, जहां से हवा कहाँ जा रही है? ऊपर उठ रही है, जिससे यहाँ पर क्या हो गया?
लो प्रेशर हो गया। और क्योंकि ये लो प्रेशर इक्वेटर पर डेवलप हुआ है इसलिए इसको बोलते हैं इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट या विषुवतीय निम्न दाब की रेखा। क्लियर? तो इक्वेटर पर लो प्रेशर बेल्ट कैसे डेवलप हुई आप समझ गए? हम्म, ठीक।
Yes sir.
यस।
थोड़ा सा इससे हट के एक चीज समझते हैं और, ठीक है, अभी हम वापस यहीं पर आएँगे, थोड़ा सा एक चीज और समझते हैं, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, फ्लैशबैक में चलते हैं और पिछले ओशन करंट के लास्ट के पहले वाले वीडियो को याद करते हैं। वहाँ पर मैंने यहाँ एक डायग्राम अर्थ का बनाया था और यहाँ पर मैंने कहा था कि यहाँ पर हाई प्रेशर का, लो प्रेशर का एरिया है, यहाँ पर हाई प्रेशर का एरिया है। जो विंड होगी वो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती है। और हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पर जो दोनों तरफ से जो हवा है वो इक्वेटर की तरफ आ रही थी, इक्वेटर की तरफ क्या कर रही थी, हवा आ रही थी कुछ इस तरीके से, ठीक है। अभी इसको भी समझेंगे थोड़ी देर बाद, बस आपको याद दिला रहा हूं कि ऐसा था कि नहीं था,
Yes sir.
था ना। इनको हम लोगों ने ट्रेड विंड बोला था दोनों तरफ से। ये जो ट्रेड विंड यहाँ से उठ के आ रही है हाई प्रेशर के जोन से लो प्रेशर में, वो कहाँ पर आपस में मिल जाएँगी?
इक्वेटर में।
यहीं पर आके मिल जाएँगी। यानी कि यहाँ पर फाइव डिग्री के आसपास का जो एरिया है इसके अंदर नहीं जाएँगी, इसके बाहरी इलाके में एक तरीके से मिलती हुई समझ में आएँगी और इस तरफ मूव करना शुरू कर देंगी। तो ये जो इलाका है, हम ये बोल सकते हैं ना कि ये साउदर्न हेमिस्फीयर से आने वाली ट्रेड विंड्स का और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से आने वाली ट्रेड विंड्स का मिलन स्थल है, कह सकते हैं। हम्म, बोलिए,
Yes sir.
है ना। ये वाली जो ट्रेड विंड्स हैं इनको हम लोग बोलते हैं नॉर्थ ईस्टर्न ट्रेड विंड और इनको बोलते हैं साउथ ईस्टर्न ट्रेड विंड। क्यों बोलते हैं ये भी अभी देखेंगे, बस अभी केवल ध्यान रखिए कि ये नॉर्थ ईस्टर्न, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से आ रही है, ये साउथ ईस्ट से आ रही है।
तो यहाँ पर वापस ऊपर वाले डायग्राम में आ जाते हैं और यहाँ पर एक चीज लिख लेते हैं, या आप लिख लीजिए या समझ लीजिए मैं बोल रहा हूँ कि ये जो एरिया है जिसको हमने यहाँ पर इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट के नाम से जाना है, ये क्या है? ये नॉर्थ ईस्ट से आने वाली और साउथ ईस्ट से आने वाली ट्रेड विंड्स का मिलन स्थल है, या हम इसको इंग्लिश में क्या बोल सकते हैं कि the equatorial low pressure belt represents the zone of convergence of north eastern and south eastern trade winds. ये बात आपको पक्का है, गलत तो नहीं बता रहा हूँ? हाँ
नहीं।
ना, किसी को लग तो नहीं रहा कि जबरदस्ती समझाए दे रहे हैं?
नहीं।
लॉजिकल है ना? ठीक है, ज्योग्राफी एक साइंटिफिक सब्जेक्ट है, साइंटिफिक तरीके से समझेंगे तो बहुत आसान सब्जेक्ट है ये। ठीक, तो ये बेसिकली क्या है, कन्वर्जेंस जोन। यहाँ पर इस तरफ से जो ट्रेड विंड्स आ रही हैं और इस तरफ से जो ट्रेड विंड्स आ रही हैं, ये नॉर्थ ईस्टर्न ट्रेड विंड्स हैं, ये साउथ ईस्टर्न ट्रेड विंड्स है, वो यहाँ पर आके कन्वर्ज होके आगे बढ़ रही हैं। यहाँ पर वो कन्वर्ज होके आगे बढ़ रही हैं और ये आगे बढ़ जाएँगी, लेकिन यहाँ पर बीच में जो इलाका होगा, ये इलाका ऐसा होगा जो बिल्कुल शांत होगा। बीच का जो कुछ इलाका होगा वो इलाका क्या होगा, बिल्कुल शांत होगा, जहाँ पर ना के बराबर या बहुत कमजोर हवाएँ चलेंगी। यहाँ पर तो तेज हवाएँ चलेंगी, लेकिन इसके बीच का काफी सारा इलाका ऐसा होगा जहाँ पर कमजोर और धीमी या कभी-कभी तो हवा ही नहीं चलेगी। ठीक, तो ये जो इलाका होगा इस, इस इक्वेटोरियल, अ, लो प्रेशर बेल्ट के अंदर का, यहाँ पर बहुत लाइट, बहुत कमजोर, फीबल, ठीक है, जो विंड्स हैं वो चलती हैं, या कभी-कभी तो ना के बराबर ही हवा चलती है। यानी कि यहाँ पर कैसी सिचुएशंस हैं, काम कंडीशंस हैं, शांत स्थिति रहती है, हवा लगा या तो चलेगी ही नहीं या बहुत ही कमजोर चलेगी। तभी तो यहाँ से काउंटर इक्वेटोरियल करंट लौट पाती है, याद करिए, है ना। कमजोर हवा होगी तभी तो counter equatorial current opposite direction में बह पाएगी ना, अदरवाइज तो उसको बहने ही नहीं दिया जाएगा, है ना। बड़ा बताइए, क्लियर है पॉइंट?
जी सर।
तो क्योंकि यहाँ पर काम कंडीशंस होती हैं इसीलिए इस बेल्ट को, अच्छा इधर वाला पार्ट में साफ कर दूँ, जगह थोड़ी सी कम है।
ठीक है, काम कंडीशंस होती हैं, इसीलिए इस जो इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है, इस बेल्ट को हम लोग बेल्ट ऑफ काम भी कहते हैं या इसी को डोल ड्रम भी कहते हैं। किसको? इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट को बेल्ट ऑफ काम यानी कि शांत मंडल या डोल ड्रम भी कहा जाता है। क्लियर? ठीक, कोई समस्या यहां तक? तो डोल ड्रम का एरिया क्या होता है? फाइव डिग्री नॉर्दर्न लैटिट्यूड से लेकर फाइव डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड तक। ठीक है, इसको शांत मंडल या डोल ड्रम कहते हैं। अच्छा मुझे बताइए, ये जो हाई, ये जो लो प्रेशर बेल्ट बनी है, अच्छा यहाँ पर जितनी भी हम लोग बेल्ट देखेंगे उनके बनने के दो कारण हैं। या तो वो बेल्ट बनी होगी टेम्परेचर की वजह से, या तो वो बेल्ट बनी होगी धरती के घूमने की वजह से। जो टेम्परेचर की वजह से बनती हैं बेल्ट उनको बोलते हैं थर्मली इंड्यूस्ड या थर्मल इंड्यूस्ड या तापजन्य, और जो पृथ्वी के घूमने की वजह से बनती है उनको बोलते हैं डायनेमिक या गतिजन्य। आप मुझे बताइए, ये जो इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट बन रही है, ये धरती के घूमने की वजह से बन रही है या तापमान के ज्यादा या कम होने की वजह से बन रही है?
सर तापमान।
Temperature.
Sir temperature.
Temperature की वजह से बन रही है। तो इसकी उत्पत्ति का कारण क्या है? ये थर्मल Induced है
Thermal induced.
Thermal induced.
या तापजन्य है। तो कारण क्या है? तापजन्य। लोकेशन क्या है? फाइव डिग्री नॉर्दर्न लैटिट्यूड से फाइव डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड तक। इसको आप बेल्ट ऑफ काम भी बोलते हैं, डोल्ड्रम भी बोलते हैं। कैसे बन रही है? हवा के ऊपर उठने की वजह से बन रही है, क्योंकि तापमान बहुत ज्यादा है, कंपेरेटिवली ज्यादा है, इसलिए ये बन रहा है यहाँ पर लो प्रेशर। तो अब आपको समझ में आ गया कि इक्वेटर पर लो प्रेशर बेल्ट क्यों होती है। ठीक है,
Yes.
Yes sir.
ठीक।
Sir ये घूर्णन एंड डायनेमिक क्या लिखा है सर ये?
अब डायनेमिक या गतिजन्य, धरती के रोटेशन की वजह से अगर कोई बेल्ट बन रही है तो उसको डायनेमिक बोलते हैं। ठीक है,
और सर ये डोल्ड्रम ये नेम दिया है, मतलब तो सिर्फ स्पेसिफिक स्पेसिफिक नेम है ना, बस ऐसा कुछ इसका
हाँ स्पेसिफिक नाम है, कोई मतलब नहीं। इसका वो, इसका मतलब यही है कि यहाँ पर बिल्कुल शांत रहती है, हवा ज्यादा नहीं बहती, इसलिए इसको डोल्ड्रम बोलते हैं।
ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि डोल्ड्रम को डिफाइन करें तो इसकी कोई अलग डेफिनेशन नहीं, इसको यही डिफाइन करेंगे कि 5 डिग्री नॉर्दर्न लैटिट्यूड से 5 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड के बीच का एरिया ऐसा है जहां पर लो प्रेशर होता है और वहां पर जो हवा होती है वो बहुत कम बहती है या कभी-कभी हवा बहती ही नहीं है, इसलिए इस जो लैटिट्यूडनल जो एरिया है इसको डोल्ड्रम या बेल्ट ऑफ काम कहा जाता है। ठीक है अभिषेक जी,
यस।
अगली बेल्ट पे चलें, ये सब साफ कर दूं मैं। अब चलते हैं अगली बेल्ट पे। इसके ठीक बगल वाली बेल्ट का नाम है कौन सी वाली बेल्ट? सब ट्रॉपिकल, हाँ, सब ट्रॉपिकल हाई Pressure Belts.
उपोष्ण उच्च दाब।
ठीक है, सब ट्रॉपिकल हाई Pressure Belts उसका नाम है। तो यहां पर एक बेल्ट बनी, ये लो प्रेशर है, ये बेल्ट बन रही है 30 डिग्री से 35 डिग्री तक, इधर भी बन रही है और साउदर्न हेमिस्फीयर में भी बन रही है। 30 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड से 35 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड के बीच में। अब यहां पर जो है वो हाई प्रेशर होता है। ठीक है, यहां पर हाई प्रेशर होता है, दोनों हेमिस्फीयर पे दोनों गोलार्धों में बनेगी। अब हो क्या रहा है बेसिकली, यहां पर इक्वेटर के पास से जो हवा ऊपर उठी, इक्वेटर के पास से जो हवा ऊपर उठी वो हवा कहीं ना कहीं नीचे आएगी कि नहीं आएगी, कि ऊपर ही से निकल जाएगी वायुमंडल के बाहर? आएगी ना नीचे कहीं ना कहीं। ठीक है, तो यहां पर ये जो हवा ऊपर उठ रही है, ये हवा ऊपर उठती है और फिर धरती के घूमने की वजह से 30 से 35 डिग्री लैटिट्यूड के आसपास पहुंच के ये नीचे उतरने लगती है, इधर भी और इधर भी। ऊपर उठी, ऊपर उठ के यहां पर 30 से 35 डिग्री लैटिट्यूड के आसपास ये नीचे उतरने लगती है। अब ये जब ऊपर उठती है तो नीचे तो गर्म है और ऊपर उठने के बाद ये धीमे धीमे क्या होना शुरू हो जाएगी, ठंडी। क्योंकि जब हम धरती के ऊपर बढ़ते चले जाते हैं धीमे धीमे, तो जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है वैसे वैसे तापमान में वृद्धि होती कि कमी होती है?
जी।
कमी
कमी होती है। तो यहाँ पर यह हवा जब ऊपर उठेगी तो धीमे धीमे क्या होना शुरू हो जाएगी, ठंडी होनी शुरू हो जाएगी। और जब ठंडी होना शुरू हो जाएगी तो ये फिर नीचे उतरने लगेगी, और ये नीचे उसी जगह पर नहीं उतरेगी बल्कि यहाँ पर थर्टी डिग्री से थर्टी फाइव डिग्री लैटिट्यूड के बीच में नीचे उतरना शुरू करती है दोनों हेमिस्फीयर्स में। तो ये ऊपर से नीचे यहाँ पर उतर रही है। हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि ये हवा ऊपर जाके दोनों तरफ फैलती है और फैलने के बाद ये नीचे उतरना शुरू करती है। जब ये नीचे उतरना शुरू करती है यानी कि इसका हवा का क्या हो रहा है, हवा का डिसेंट हो रहा है, हवा का डिसेंट हो रहा है। हिंदी में बोलेंगे तो हवा का क्या हो रहा है, अवतलन हो रहा है। यहां पर हवा ऊपर जा रही थी और यहां पर हवा नीचे आ रही थी, यहां पर हवा का उत्थान हो रहा था, एसेंट हो रहा था, यहां पर हवा का डिसेंट हो रहा है, हवा नीचे आ रही है, हवा का अवतलन हो रहा था। जब हवा ऊपर गई थी गर्म होके तो प्रेशर बढ़ा था कि घटा था?
घटा।
घटा था। यहां पर हवा नीचे आ रही है और जब नीचे आएगी डिसेंट करेगी तो धीमे धीमे ठंडी भी हो रही है, तो हवा के ठंडे होने से हवा का क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा, है ना, हवा का कॉन्ट्रैक्शन होगा, उसके वॉल्यूम का कॉन्ट्रैक्शन होगा। तो जब ये नीचे आ जाएगी तो जहां पर ये नीचे उतरेगी वहां का प्रेशर क्या कर देगी, ये बढ़ा देगी। ठीक, तो वैसे तो यहां पर ये धरती के घूमने की वजह से प्लस ठंडे होने की वजह से नीचे उतर रही है और नीचे उतर के यहां पर ये क्या कर रही है, यहां पर हाई प्रेशर यहां पर डेवलप कर रही है। इतनी बात समझ में आ गई आप लोगों को?
जी
ठीक, तो यहां पर ये नीचे उतर रही दोनों तरफ और ये नीचे उतरकर यहां पर हाई प्रेशर डेवलप करती, क्योंकि जो हवा ठंडी होगी तो वो कंप्रेस होगी, कॉन्ट्रैक्ट होगी, और कॉन्ट्रैक्ट होने से वहां पर जब वो ठंडी हवा नीचे बैठेगी तो वहां पर हाई प्रेशर डेवलप हो जाएगा। हाई प्रेशर की कंडीशंस को हम एक नाम से और जानते हैं, एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस भी बोला जाता है। हाई प्रेशर को क्या बोलते हैं, एंटी साइक्लोनिक बोलते हैं। तो यहां पर ये हाई प्रेशर, यहां पर ये हाई प्रेशर डेवलप करेगी। तो हर जगह, कोई भी जगह आप जब देखेंगे जहां पर प्रेशर हाई हो जाएगा तो हाई प्रेशर की वजह से वहां पर एटमॉस्फेयर कैसा हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। हाई प्रेशर की वजह से वहां पर एटमॉस्फेयर स्टेबल हो जाएगा, एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस बनेंगी, एटमॉस्फेयर स्टेबल हो जाएगा। वहां पर एरिडिटी होगी, यानी कि शुष्कता होगी। ठीक, क्यों होगी आगे चल के देखेंगे। फिलहाल ये ध्यान रखिए कि जहां पर भी हाई प्रेशर आपको देखने को मिलेगा, हर हाई प्रेशर की बेल्ट में जो एटमॉस्फेयर होगा वो स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि वहां पर हाई प्रेशर है, प्लस वहां पर एरिडिटी की कंडीशन, शुष्कता वाली कंडीशंस पाई जाती हैं। ठीक, तो ये जो एरिया है ये 30 से 35 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में है, और जैसा मैंने बताया कि यहाँ पर एरिडिटी होगी, शुष्कता होगी, आर्द्रता कम होगी। क्यों? क्योंकि हवा ठंडी है। हवा जब ठंडी होगी तो उसकी ह्यूमिडिटी को होल्ड करने की क्षमता क्या हो जाती है, बढ़ जाती कि घट जाती है?
घट
आपने उमस का अनुभव कब किया है? गर्मी में किया है कि सर्दी में किया है?
गर्मियों।
गर्मी में। गर्मी में उमस का मतलब क्या होता है?
गर्मी में।
हवा में ह्यूमिडिटी ज्यादा हो गई, तो हवा जितनी गर्म होगी उसकी ह्यूमिडिटी को, उसकी वाटर को होल्ड करने की क्षमता उतनी ज्यादा होगी, और जितनी ठंडी होगी वो वाटर को उतना ही कम होल्ड कर पाएगी। तो क्योंकि यहाँ पर हवा ठंडी होकर नीचे बैठ रही है, इसलिए यहाँ पर एरिडिटी, एरिडिटी वाली कंडीशंस डेवलप हो जाती हैं। और इसी वजह से, इसी वजह से हम ये देखते हैं कि कॉन्टिनेंट्स के जो वेस्टर्न पार्ट है उनमें जो 25 डिग्री से लेके आ, 35 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में जो हॉट डेजर्ट्स पाए जाते हैं, उन हॉट डेजर्ट्स के डेवलप होने के कारणों में से ये भी एक कारण है, है ना। तो this is one of the reasons for the prevalence of hot deserts of world in the western part of the continent in a zone extending between 35 degree to 30, sorry, 25 degree to 35 degree। ठीक, यानी कि धरती के, पृथ्वी के दोनों हेमिस्फीयर, दोनों गोलार्धों में 25 से 35 डिग्री लैटिट्यूड्स के बीच में कॉन्टिनेंट्स के वेस्टर्न मार्जिन पर जो डेजर्ट्स पाए जाते हैं, जो हॉट डेजर्ट्स पाए जाते हैं, उनके डेवलप होने के कई कारणों में से ये जो हाई प्रेशर बेल्ट है, ये हाई प्रेशर बेल्ट भी एक कारण है। ठीक, क्लियर? बात आपको समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है,
जी सर।
सर लास्ट वाला बता देना एक बार, डेजर्ट वाला।
हाँ ला, लास्ट वाला मैंने ही बताया क्योंकि यहाँ पर हाई प्रेशर बेल्ट में हवा ठंडी होकर नीचे बैठ रही है तो यहाँ पर आर्द्रता कम से कम होगी, हवा शुष्क होगी तो माहौल भी शुष्क हो जाएगा, और जब माहौल शुष्क हो जाएगा तो वहां पर बारिश कम होगी, और बारिश कम होने की वजह से वहां पर जो हॉट डेजर्ट हैं वो डेजर्ट डेवलप हो जाते हैं। तो मैंने ये कहा कि धरती के दोनों हेमिस्फेयर, दोनों गोलार्धों पर कॉन्टिनेंट्स के वेस्टर्न मार्जिन पर जो हॉट डेजर्ट डेवलप हुए हैं, उन हॉट डेजर्ट्स के डेवलप होने के कई कारणों में से एक कारण ये भी है, क्या कि क्योंकि वहां पर उस लैटिट्यूड पर क्या पाई जाती है, हाई प्रेशर बेल्ट पाई जाती है। कौन सी वाली? Sub tropical high pressure belt पाई जाती है। क्लियर ये पॉइंट?
जी सर।
ठीक है, ये बात सबको समझ में आ गई?
जी सर।
ठीक।
Yes sir.
अब यहां पर जैसा मैंने बताया कि एटमॉस्फेयर काम होगा, तो यहां पर भी ये जो ये जो एरिया है दोनों तरफ, ये जो एरिया है यहाँ पर भी बिल्कुल ना के बराबर। अच्छा, हो क्या रहा है, यहाँ पर हवा ऊपर से आके नीचे बैठ रही है, तो हवा ऊपर से नीचे बैठ रही है तो हॉरिजॉन्टल जो विंड है वो नहीं चलती, क्योंकि हवा ऊपर से ठंडी होके नीचे आ रही है, तो हॉरिजॉन्टल जो विंड है वो यहाँ पर नहीं चल पाती हैं, हॉरिजॉन्टल विंड नहीं चलती। तो क्योंकि हॉरिजॉन्टल विंड नहीं चलती, तो आज से कई साल पहले जब ये इंजन वगैरह नहीं डेवलप हुए तो, तो पाल वाली नावें चलती थी, आपने देखी होंगी पाल वाली नावें, है ना? ठीक है, जैसे पायरेट्स ऑफ the Caribbean में जैक स्पैरो के पास है, है ना? पाल उठाओ पाल गिराओ, ठीक। तो वो जो शिप्स हैं वो तो किसकी वजह से चलती थी, हवा की वजह से चलती थी। और जब वो शिप इस इलाके में पहुंचती थी तो इस इलाके में क्योंकि क्षैतिज हॉरिजॉन्टल विंड ही नहीं चल रही है, तो उनके पाल वाल सब क्या हो जाते थे, बेकार हो जाते थे, वो मूव ही नहीं कर पाती थी। तो इसलिए ये जो लैटिट्यूड है, इस लैटिट्यूड को हम बोलते हैं हॉर्स लैटिट्यूड। दोनों साइड में क्या बोलते हैं इसको, हॉर्स लैटिट्यूड, या हिंदी में क्या बोलेंगे, अश्व अक्षांश बोलेंगे। तो हवा के ना चलने से, नावों के स्थिर हो जाने से इसको अश्व अक्षांश क्यों कहा जाने लगा, ये सब आपको पता होगा कि पुराने जमाने में यहाँ पर जो जहाज गुजरते थे उनमें अक्सर घोड़े लदे होते थे, और जब उनकी नाव आगे नहीं बढ़ पाती थी तो अपने नाव के वजन को हल्का करने के लिए उन घोड़ों को पानी में फेंकना शुरू कर देते थे, जिससे नाव थोड़ी सी हल्की हो जाती थी, और जो थोड़ा बहुत एफर्ट है उस थोड़े बहुत एफर्ट से उस हल्की नाव को वो इस पूरे एरिया से बाहर निकाल पाते थे। तो क्योंकि वो घोड़ों को फेंक देते थे इसलिए इसका नाम क्या रखा गया, हॉर्स लैटिट्यूड या अश्व अक्षांश। क्लियर?
ठीक है, बोलिए बोलिए,
जी सर।
सही ठीक है।
है ना।
जी सर।
अब क्षैतिज हवाएं क्यों नहीं चल रही है आपको क्लियर हो गया ना, क्योंकि हवा ऊपर से नीचे बैठ रही है इसलिए क्षैतिज हवाएं नहीं चल पा रही है। क्लियर? ठीक। अच्छा, तो ये अश्व अक्षांश से हॉर्स लैटिट्यूड है, यहाँ पर भी हवाएं ऊपर से नीचे बैठ के क्षैतिज हवाएं नहीं चल पा रही हैं। अब मैं आपसे एक सवाल करता हूं, मैंने कहा कि टेम्परेचर जहां पर ज्यादा होगा वहां पर लो प्रेशर एरिया बनेगा, ठीक। ये सब ट्रॉपिकल एरिया है, ये क्या है? ये सब ट्रॉपिकल एरिया है, उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है। हमारा भारत जो देश है, इस भारत में क्या गर्मी नहीं पड़ती?
पड़ती।
हम लोग इसी लैटिट्यूड के आसपास ही तो हैं,
पड़ती है।
जी सर।
ठीक है। तो यहां पर ये एरिया ऐसा है जिस एरिया में, जिस एरिया में पूरे साल ना सही लेकिन साल के एक बड़े पार्ट में, साल के एक बड़े हिस्से में गर्मी ठीक ठाक पड़ती है। तो अगर यहाँ पर गर्मी ठीक ठाक पड़ती है तो फिर यहाँ पर कौन सा जोन होना चाहिए? लो प्रेशर डेवलप होना चाहिए, है ना।
जी सर।
लेकिन लो प्रेशर तो डेवलप नहीं हुआ, यानी कि ये जो बेल्ट है इस बेल्ट पर टेम्परेचर का कोई भी असर नहीं पड़ रहा है ना, क्योंकि अगर टेम्परेचर का असर पड़ता तो लो प्रेशर होता, लो प्रेशर नहीं है तो यहाँ पर क्या है, टेम्परेचर का इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है। तो यहाँ पर ये जो हाई प्रेशर बेल्ट बनी है वो क्यों बनी है? धरती के घूमने की वजह से इक्वेट, इक्वेटर के आसपास के एरिया से जो हवाएं फैली वो यहाँ पर आकर उतर गई ठंडी होके, इसलिए बेल्ट डेवलप हुई है। तो हम जो ये बोलते हैं, बताइए क्या इसको हम थर्मल इंड्यूस्ड बेल्ट बोलें कि डायनेमिक बेल्ट बोलें?
Sir dynamic.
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 ये डायनेमिक बेल्ट है, यानी कि ये गतिजन्य है। किसी को समस्या तो नहीं, गतिजन्य नहीं है, डायनेमिक थर्मल इंड्यूस्ड होनी चाहिए। थर्मल इंड्यूस्ड होती तो लो प्रेशर होना चाहिए था, लो प्रेशर है नहीं तो थर्मल इंड्यूस्ड नहीं है, बचा क्या, डायनेमिक इंड्यूस्ड, डायनेमिक हो गई। क्लियर? ठीक है,
Yes sir.
अच्छे तरीके से समझ में आ रहा ना, कंफ्यूजन तो नहीं हो रहा, बोरिंग तो नहीं लग रहा?
No sir.
ठीक है, तो ये हम समझ गए। और यही सेम सिचुएशन कहां पर हो रही है, साउदर्न हेमिस्फीयर में। तो इसी सेम सिचुएशन की वजह से दोनों हेमिस्फीयर्स में ये हमारे पास हाई प्रेशर जो बेल्ट है वो डेवलप हुई, जिसको हम दोनों हेमिस्फीयर्स में क्या बोलते हैं, हॉर्स लैटिट्यूड बोलते हैं। ठीक है, अब ये हो गया। अच्छा, एक चीज और देखें, ये जो हॉर्स, ये वाली जो हाई प्रेशर बेल्ट है, इसको हम सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट बोलते हैं, साउदर्न हेमिस्फीयर में भी है और नॉर्दर्न, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी है। लेकिन एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये जो बेल्ट है, मैं लिख देता हूं कि ये जो बेल्ट है, ये एक सेकेंड, ये जो बेल्ट है ये आ, साउदर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा डेवलप होगी प्लस कंटिन्यूअस होगी, और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये कैसी होगी, डिसकंटिन्यूअस होगी, टुकड़ों में होगी। ठीक है, साउदर्न हेमिस्फीयर में ये ज्यादा डेवलप होगी, कंटिन्यूअस होगी, जबकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये जो सब tropical high pressure belt है ये डिसकंटिन्यूअस होगी, टुकड़ों में होगी, और इन टुकड़ों को बोला जाता है सेल्स। क्या बोला जाता है? अगर पूरी एक साथ है तो बेल्ट हो गई, और टुकड़ों में है तो हर टुकड़े को क्या बोला जाएगा, सेल बोला जाएगा। ठीक है, कोई मुझे बता सकता है कि साउदर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा डेवलप और कंटिन्यूअस क्यों है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये डिसकंटिन्यूअस क्यों है?
Sir land part sir northern में ज़्यादा है सर।
हाँ, साउदर्न हेमिस्फीयर में लैंड कम है, समुद्र का तापमान लगभग एक जैसा होगा, जबकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हमारा आ, धरती भी है। तो भले ही ये जो डेवलपमेंट इस बेल्ट का हुआ है ये टेम्परेचर की वजह से नहीं हुआ, लेकिन टेम्परेचर इसको थोड़ा बहुत परेशान तो कर सकता है ना, है ना भाई। अगर हम किसी को खिलाते नहीं हैं तो अगर हम उसको खिला रहे हैं तो वो तो ठीक ठाक खेलेगा, हमने कहा तुमको खिलाएंगे नहीं तो वो परेशान करेगा कि नहीं करेगा, है ना। तो इसी वजह से, उस टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से कहीं कहीं इसमें डिसकंटिन्यूटी आ गई है, जिससे ये कंटिन्यूअस बेल्ट नहीं बन पाई। और वो डिसकंटिन्यूटी क्यों है? क्योंकि जब ये ओशन के ऊपर से गुजरती है तो वहां के टेम्परेचर में, और जब ये कॉन्टिनेंट्स के ऊपर से गुजरती है तो वहां के टेम्परेचर में अंतर होता है, और थोड़ा बहुत ही ठीक ठाक अंतर होता है। क्लियर? तो हमको ये ध्यान रखना है कि जो सब tropical high pressure belt है ये साउदर्न हेमिस्फीयर में तो ज्यादा डेवलप्ड है, ज्यादा कंटिन्यूअस है, लेकिन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये टूटी हुई है, कंटिन्यूअस नहीं है, और इसके टूटे होने से जो टुकड़े बन रहे हैं उन टुकड़ों को हम बोलते हैं सेल्स। क्लियर?
जी सर।
ठीक, तो हम लोगों ने अब ये बेल्ट देख ली, अब आती है अगली बेल्ट। इसको साफ कर दूं,
सर एक चीज पूछना है।
बोलिए।
सर जैसे ये सर इक्वेटर पे सर डेवलप हो रहा है तो अगर सर अ, क्या कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर जब खड़ी मतलब सन की रेस पड़ेंगी तो वहां पे लो प्रेशर एरिया नहीं डेवलप होगा सर?
मैं आपको बताऊं कि अभी तो हम लोग, मैंने बता दिया शुरुआत में कि हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि हम लोग दक्षिणायन उत्तरायण का नहीं समझ रहे हैं, ठीक है।
जी जी अच्छा अच्छा।
हम एक आइडियल कंडीशन देख रहे हैं, जब हम लोग वहां पर देखेंगे तो ये जो प्रेशर बेल्टें शिफ्ट हो जाती हैं, ठीक।
ओके ओके सर.
जब सन ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर चमकेगा तो यहाँ से ऊपर की तरफ मूव कर जाएंगी, और जब नीचे आएगा तो ये नीचे की तरफ मूव कर जाएंगी। इसको बोलते हैं शिफ्टिंग ऑफ Pressure Belts, ठीक है, ये शिफ्ट कर जाती है।
Okay okay. ठीक है thank you sir.
हाँ जी, क्लियर अतुल जी?
जी सर.
चलिए, अच्छा इसको ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो हवा उठ रही है वो यहाँ पर नीचे बैठ रही है। ये उठ के बैठने वाली जो सिचुएशन है ये कहाँ पर हो रही है? आसमान में हो रही है, आकाश में हो रही है, ऊपर उठ के आ रही है, ठीक है। इसको बाद में हम दोहराएंगे आगे चल के जब कुछ और नई चीजें यहाँ पर पढ़ेंगे अगली क्लास में। फिलहाल अभी यहाँ पर देखते हैं। अब यहाँ पर एक और बेल्ट हम लोगों ने देखी थी इस इलाके में, किसी को याद है यहाँ पर कैसा प्रेशर था?
Low pressure.
Low pressure sir.
निम्न दाब सर, लो प्रेशर।
प्रेशर ये थी हमारे पास, कौन सी थी?
Sub सब पोलर लो।
अब ध्रुवीय निम्न दाब पेटी।
हाँ बिल्कुल, उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी, या इसको हम लोग एक नाम से और पुकार रहे थे इंग्लिश में सब पोलर लो Pressure Belt हम लोगों ने कहा था इसको, ठीक है। ये आ, कितने लैटिट्यूड पर पाई जा रही है? 60 से 65 डिग्री लैटिट्यूड पर दोनों तरफ, 60 डिग्री नॉर्दर्न लैटिट्यूड से 65 डिग्री नॉर्दर्न लैटिट्यूड और 60 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड से 65 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड तक ये हमको मिलती है। अब यहाँ पर बेसिकली ये क्यों पड़ रही है, यहाँ पर लो प्रेशर क्यों है भाई? यहाँ पर क्या होगा, ये जो इलाका है ये बिल्कुल पोल के पास है, 66 बहुत हायर लैटिट्यूड है। यहाँ पर तापमान क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए, है ना। यहाँ पर तापमान क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए। और तापमान के कम होने से यहाँ पर क्या होना चाहिए? हाई प्रेशर, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या अनुभव किया जाता है? Low pressure. समझ रहे हैं मेरी बात को कि नहीं समझ रहे हैं?
Yes sir.
यहाँ पर तापमान तो कम है ना, और तापमान
ये क्वेश्चन भी होगा।
Yes.
के कम होने पर देखिए जब टेम्परेचर बढ़ता है तो प्रेशर क्या होता है, घटता है, और जब टेम्परेचर घटता है तो प्रेशर क्या होता है, बढ़ता है। तो क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर कम है तो यहाँ पर आ, अच्छा यही वो इलाका है, यही लगभग वो इलाका है जहां पर दुनिया का सबसे ठंडा एरिया पाया जाता है, वर्खोयांस्क साइबेरिया का। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर कितनी ठंडक होगी। आर्कटिक सर्कल और अंटार्कटिक सर्कल के पास का इलाका है ये, तो बहुत ठंडक होगी। और उसके हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पर हाई प्रेशर पाया जाता है, पाया जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर मिल क्या रहा है हमको,
High temperature,
यहाँ पर मिल रहा है हमको,
लो प्रेशर।
ठीक।
low pressure and high temperature.
इससे एक बात समझ में आ गई आप लोगों को कि ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट की उत्पत्ति जो होगी वो थर्मल इंड्यूस्ड होनी चाहिए कि डायनामिक होनी चाहिए।
डायनामिक।
Dynamic होनी चाहिए।
Sir थर्मल।
dynamic होनी चाहिए, क्योंकि अगर थर्मल इंड्यूस्ड होती तो टेम्परेचर के कम होने की वजह से यहाँ पर हाई प्रेशर डेवलप होना चाहिए था,
हम्म।
है ना। किसी के मन में कोई शंका हो तो पूछ लें अभी, सब लोगों को क्लियर है ना?
अ, सर क्यों
यस।
बोलिए अभिषेक जी।
सर ये अ, इस एरिया में क्योंकि पोलर विंड भी आएंगी और इक्वेटर से जाने वाली यहाँ पर जो विंड्स होंगी, हवाएं होंगी, वो भी एक तरह से मिलेंगी दोनों विंड्स, तो ये थर्मल नहीं हो जाएगा?
हम्म। पोल वाली नहीं नहीं, इक्, इक्, इक्वेटर वाली तो, इक्वेटर वाली तो यहाँ पर आ गई ना, इक्वेटर वाली तो उसको क्रॉस करके वहां नहीं जाएंगी ना,
जी जी।
इक्वेटर वाली तो यहीं पर बैठ गई, ठीक है। और यहाँ पर थर्मल का मतलब यह है कि यहाँ पर जो सतह होगी, यहाँ का जो इलाका है वो ठंडा इलाका है, पोल्स के पास का इलाका है, ठंडा इलाका है, यहाँ का तापमान कम है, और तापमान कम होने की वजह से अगर हम देखें तो यहाँ पर प्रेशर क्या होना चाहिए था, हाई प्रेशर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर प्रेशर कैसा है, लो है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है कि ये थर्मल इंड्यूस नहीं है, ये किस वजह से बनी है, धरती के घूमने की वजह से बनी है, और धरती के घूमने की वजह से यहाँ पर लो प्रेशर डेवलप हो गया।
जी जी।
वो कैसे डेवलप हुआ वो हम लोग सीखते हैं, ठीक। मेरा ये इतने नाटक का मतलब केवल यही था कि आप लोग ये समझ जाएं कि यहाँ पर ये थर्मल इंड्यूस नहीं है, ठीक। अब ये लो प्रेशर कैसे है, जब धरती घूम रही है, ठीक, जब धरती घूम रही है तो यहाँ पर क्या हो रहा है, धरती के घूमने की वजह से इस इलाके की जो जो हवा है वो बाहर की तरफ मूव करती है। यहाँ पर और यहाँ पर जो हवा है वो धरती के जो जियोग्राफर्स ने निकाला है, जो रीजन बताया है उन्होंने, वो ये है कि धरती के घूमने की वजह से इस इलाके की हवा आउटवर्ड मूव करती है, बाहर की तरफ भागती है। और जब यहाँ से हवा बाहर की तरफ भागेगी तो यहाँ पर हवा क्या हो जाएगी, हवा की मात्रा कम हो जाएगी। और हवा के बाहर की तरफ भागने की वजह से, हाँ किसका माइक प्लीज ऑफ कर लें, ठीक है, हवा के बाहर की तरफ आउटवर्ड मूव करने की वजह से ही यहाँ पर लो प्रेशर क्या होता है, डेवलप होता है, ये जियोग्राफर्स ने बताया।
सर सर माइक बंद करा दीजिए।
ठीक, क्लियर। तो ये जो हवा आउटवर्ड मूव कर रही है इस इलाके से, वो हवा आउटवर्ड इसलिए मूव कर रही है एज पर जियोग्राफर्स क्योंकि धरती यहाँ पर घूम रही है और घूमने की वजह से हवा आउटवर्ड मूव कर जाती है, जिससे कि यहाँ पर लो प्रेशर डेवलप होता है। और लो प्रेशर डेवलप होने की वजह से यहाँ पर सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट बन जाती है, सब pressure, sub polar low pressure belt बन जाती है। ठीक, तो यहाँ पर सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट जो बन रही है वो कैसे बन रही है, वो डायनेमिक बेल्ट है जो धरती के घूमने की वजह से डेवलप हो रही है, क्योंकि धरती के घूमने की वजह से यहाँ पर हवा आउटवर्ड मूव कर जाती है, बाहर की तरफ मूव कर जाती है, इस इलाके से बाहर निकल जाती है।
तो सेंट्रीपेटल फोर्स लगता है क्या सर सर्कुलर मोशन?
हाँ बिल्कुल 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 बोल सकते हैं, वही कारण है। ठीक, तो इसलिए जियोग्राफर्स ने कहा कि ये डायनेमिक है, ये धरती के घूमने की वजह से बन रही है, इसलिए ये डायनेमिक है। अब ये वाली जो बेल्ट है, ये वाली बेल्ट भी सेम सब ट्रॉपिकल जो बेल्ट थी उसकी वजह से ये वाली बेल्ट भी यहाँ पर ज्यादा कंटिन्यूअस है, यानी कि साउदर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा कंटिन्यूअस है, ज्यादा डेवलप है, जबकि यहाँ पर ये क्या है, ब्रोकन है।
ब्रोकन है। ठीक, यहाँ पर ये डिसकंटिन्यूअस है और इसका जो असर है, इसका जो लो प्रेशर है, वो कुछ कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ बिल्कुल साफ महसूस किया जाता है, जहाँ बिल्कुल साफ जो है वो महसूस होता है, यानी कि उन इलाकों में ये लो प्रेशर जो इसका जो पार्ट है वो वेल डिफाइंड है, यानी कि जो टुकड़ा है उसको सेल बोलेंगे, वो वेल डिफाइंड है। और वो इलाके कौन-कौन से हैं? पैसिफिक ओशन में एक आइलैंड है एल्यूशियन आइलैंड, और अंटार्कटिक ओशन में ग्रीनलैंड और आइसलैंड के जो इलाके हैं वहाँ पर इस, इस, इसका जो, इसकी जो सेल्स हैं, जो हाई प्रेशर सेल्स हैं, उनको वेल डिफाइंड तरीके से महसूस किया जा सकता है। ठीक, तो अगला सवाल ये आता है कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जो सब पोलर लो प्रेशर, मैंने मुझसे शायद हाई प्रेशर निकल गया अभी, ठीक है, लो प्रेशर होगा, सब पोलर जो लो प्रेशर बेल्ट है वो पूरी तरीके से वेल डिफाइंड उसकी सेल्स कहाँ पर पाई जाती हैं? तो पैसिफिक ओशन में एल्यूशियन आइलैंड और अंटार्कटिक ओशन में ग्रीनलैंड और आइसलैंड के पास का जो समुद्री क्षेत्र है वहाँ पर ये वेल डिफाइंड इसकी सेल्स पाई जाती हैं। ठीक है, यानी कि वहाँ पर इसका असर साफ महसूस किया जा सकता है। प्रेशर को देखा तो जा नहीं सकता, लेकिन महसूस किया जा सकता है इन इलाकों में। क्लियर? ठीक, यहाँ का भी कारण वही है कि ये साउदर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा कंटिन्यूअस या ज्यादा डेवलप क्यों है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पे ये डिसकंटिन्यूड या ब्रोकन क्यों है। तो फिर से वही, साउदर्न हेमिस्फीयर में तो यहाँ पर पूरा समुद्र ही समुद्र है और ऊपर जो लैंड है, जो कॉन्टिनेंटल एरिया है प्लस जो ओशियानिक एरिया है, वहाँ के टेम्परेचर में थोड़ा बहुत डिफरेंस तो होता ही है, इसलिए वो वहाँ पर डिसकंटिन्यूअस या ब्रोकन हो जाती है। ठीक, क्लियर?
जी सर।
जी सर।
तो अभी तक हम लोगों ने देखा कि ये हमारे पास इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है, फिर यहाँ पर हमारे पास सब tropical high pressure belt आई, फिर ये हमारे पास सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट आई, और ऐसे ही इधर भी ये हाई प्रेशर बेल्ट और इधर भी ये लो प्रेशर बेल्ट, जिनमें से बीच वाली कौन सी थी? थर्मली इंड्यूस्ड यानी कि तापजन्य थी, ये डायनामिकली इंड्यूस्ड थी और ये भी डायनामिकली इंड्यूस्ड थी। ठीक है, तो यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं, सारी चीजें क्लियर हैं आप लोगों को?
जी सर।
ठीक, अब हम चलते हैं पोल्स पे। एक पोल को समझ लेंगे, दूसरा पोल अपने आप क्लियर हो जाएगा। जब हम पोल्स पर चलते हैं तो पोल्स पर कैसा था माहौल? लो प्रेशर था कि हाई प्रेशर था?
High pressure.
High pressure.
high Pressure था, पोल्स पर हाई प्रेशर था।
High pressure.
मैं इसको साफ कर देता हूं बगल वाली सारी चीजें। पोल्स पर हाई प्रेशर था। अब हम लोगों ने इन जो बेल्ट्स हैं उनके डेवलप होने के दो कारण अभी देखे कि या तो वो टेम्परेचर की वजह से डेवलप होंगी या वो धरती के घूमने की वजह से डेवलप होंगी। अब पोल्स पर ये दोनों ही फिनोमिना काम करते हैं, ये दोनों ही चीजें काम करती हैं। पोल्स पर घूमने की वजह से, धरती के घूमने की वजह से हवा बाहर भी जाती है, लेकिन जो टेम्परेचर है वो इतना कम है पोल्स पर कि हवा के बाहर जाने से जो लो प्रेशर जनरेट होना चाहिए था वो लो प्रेशर जनरेट नहीं हो पाता, क्योंकि टेम्परेचर का जो इम्पैक्ट है वो उसको ओवरशैडो कर लेता है। यानी कि पोल्स में दोनों फिनोमिना है, दोनों फिनोमिना काम करते हैं, थर्मल भी और डायनेमिक भी। लेकिन जो थर्मल फिनोमिना है, थर्मल इंड्यूस्ड वाला जो चीज है, वो ओवर शैडो कर लेता है, ओवर पावर कर लेता है, यानी कि दबा देता है इसके असर। ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर इतना ज्यादा कम है, इतना बहुत ज्यादा कम है कि जो हवा बाहर निकलने की कोशिश कर रही है और उसकी वजह से जो लो प्रेशर जनरेट हो रहा है उसको ये हाई जो जो बहुत ज्यादा फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे का भी जो टेम्परेचर है उसकी वजह से वो इम्पैक्ट ओवरशैडो हो जाता है और अल्टीमेटली यहाँ पर इसके ठंडे होने की वजह से, बहुत ठंडे होने की वजह से हाई प्रेशर यहाँ पर क्या हो जाता है, डेवलप हो जाता है। तो यहाँ पर फिनोमेना तो दोनों काम कर रहे हैं, लेकिन ये कैसा हो गया, ये बेकार हो गया, ये कुछ कर ही नहीं पा रहा है। कर किसने दिया, इसने कर दिया, इसलिए कैसा है, थर्मल इंड्यूस्ड या ताप। ये बात क्लियर? ठीक है, पोल्स पे दोनों काम कर रहे हैं, लेकिन ये टेम्परेचर इतना कम है कि उसने उसको ओवर पावर कर लिया और यहाँ पर थर्मल इंड्यूस की वजह से हाई प्रेशर डेवलप हो जाता है। ठीक है, क्लियर? तो ये कैसी है? ये थर्मल इंड्यूस्ड है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमारे पास टोटल सात बेल्ट्स बन जाती हैं। ये बेल्ट्स कैसे बन रही हैं, थर्मल इंड्यूस्ड हैं या डायनामिक हैं, ये आ, कितने एरिया में फैली हुई हैं वगैरह वगैरह। हम लोगों ने इनके सभी जो चीज़ें हैं वो पढ़ ली हैं। इन चीज़ों को आपने समझ लिया अच्छी तरीके से। कोई डाउट तो नहीं मन में है? पूछ लीजिए अभी अगर कोई डाउट हो तो। जितना हम लोगों ने पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग कोई डाउट, सारी चीजें क्लियर?
जी सर।
ठीक है, कोई पूछेगा तो बता देंगे ना,
जी सर।
अपनी और मेरी नाक तो नहीं कटाएंगे।
नहीं सर।
नहीं।
हाँ ठीक। अब हम लोग आते हैं कि आखिरकार इन प्रेशर बेल्ट की वजह से हवाएं कैसे चलती हैं, है ना। कौन सा वाला डायग्राम? ये जो डायग्राम है मिट गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो हवाएं चल रही हैं, हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पर जो हवाएं हैं वो इस तरीके से चल रही हैं, यहाँ पर इस तरीके से चल रही हैं, ठीक है। और यहाँ पर कैसे चल रही हैं? यहाँ पर हवाएं चल रही हैं इस तरीके से, वगैरह वगैरह। तो आखिरकार ये हवाएं किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में चल रही हैं तो क्यों चल रही हैं? यानी कि हवा ईस्टर्ली है और वेस्टर्ली है, तो वो ईस्टर्ली क्यों है और वेस्टर्ली क्यों है, ये हमको अब समझना है, ठीक। तो यहां पर इसको समझने के पहले हम लोग चलते हैं ओशन करंट की पहली वाली क्लास में। उस ओशन करंट की पहली वाली क्लास में मैंने आपको एक फोर्स का नाम बताया था, एक बल का नाम बताया था, जिसका नाम था
कोरियोलिस फोर्स।
कोरियोलिस फोर्स, ठीक। और मैंने कहा था कि धरती, धरती के घूमने की वजह से मैंने अर्थ का एक डायग्राम बनाया था और मैंने कहा था धरती वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूम रही है और जब वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूमेगी तो यहां से जो सीधा चलना चाहेगा पोल से इक्वेटर की तरफ, वो सीधा नहीं चल पाएगा और वो क्या हो जाएगा, डाइवर्ट हो जाएगा इस तरफ, डाइवर्जेंस आ जाएगी उसमें, और इधर भी उसमें डाइवर्जेंस आ जाएगी। और मैंने बताया था कि डाइवर्जेंस किस डायरेक्शन में आ रही है, टुवर्ड्स वेस्ट, टुवर्ड्स वेस्ट आ रही है। क्लियर है, याद है ना सब लोगों को?
जी जी सर।
ठीक। हिंदी में इसको विक्षेप बल बोलते हैं। इसका नाम कोरियोलिस फोर्स इसलिए है क्योंकि इस, इसका जो कंसेप्ट दिया था उस वैज्ञानिक का, उस जियोग्राफर का नाम था जीजी कोरियोलिस। तो उसी जीजी कोरियोलिस के नाम पर इस विक्षेप, जिसको हिंदी में विक्षेप बल बोलते हैं, उसको इंग्लिश में कोरियोलिस फोर्स या कोरियोलिस बल का नाम दे दिया गया। बहुत सरल शब्दों में सिंपल सी बात यह है कि वेस्ट की तरफ ये डाइवर्ट हो जाएगी। तो हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि अगर आप नॉर्थ से साउथ मूव कर रहे हैं, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रहे हैं तो आप किस हाथ की तरफ मुड़ जाएंगे? दाएं हाथ की तरफ।
राइट राइट
और अगर आप साउथ से नॉर्थ की तरफ जा रहे हैं तो डाइवर्जेंस किस तरफ होगा?
लेफ्ट.
बाएं हाथ की तरफ। ठीक है, इसको दिमाग में रखिएगा कि अगर हम नॉर्थ से साउथ जा रहे हैं तो दाएं हाथ की तरफ मूव करेंगे। कहां पर? या हम इसको ऐसे बोल लें, इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दाएं हाथ की तरफ और साउदर्न हेमिस्फीयर में बाएं हाथ की तरफ। लेकिन इससे बेहतर इस बात को ध्यान रखना है, इससे बेहतर इस बात को ध्यान रखना है। ठीक, तो ये किस तरफ हम डाइवर्ट हो जाएंगे, किस तरफ डाइवर्जेंस आएगा, वो आपको समझ में आ गया, दाएं हाथ किधर और बाएं हाथ किधर। इसी चीज को फेरेल ने सुंदर शब्दों में सहेज के बताया है। लेकिन फेरेल से जाने के पहले एक चीज समझना बाकी रह गया कि अगर एक हाई प्रेशर का एरिया है, एक हाई प्रेशर का एरिया है और एक लो प्रेशर का एरिया है, एक हाई प्रेशर का एरिया है और एक लो प्रेशर का एरिया है, और हम हवा को वहां पर छोड़ें, मतलब हवा है वहां पर, तो हवा किस तरफ से किस तरफ मूव करेगी? लो प्रेशर से high Pressure की तरफ कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ?
High pressure to low. High pressure to low.
हाँ बिल्कुल सही, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ।
हाई से लो।
तो हवा हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करेगी। ये बात सबको समझ में आ गई क्यों मूव करेगी? क्योंकि लो प्रेशर की हवा जो है वहां पर लो प्रेशर क्यों हुआ? क्योंकि वहां की हवा ऊपर उठ गई तो जगह खाली हो गई। जगह खाली करने के लिए यहाँ की हवा यहाँ भाग के आएगी भरने के लिए उस जगह को, तो हवा मूव करेगी हाई प्रेशर से लो प्रेशर। ये पहली कंसेप्ट आपको पहले से पता था, मैंने कुछ नहीं बताया। अब ये जो बात है इसको देख लेते हैं। नॉर्थ से साउथ अगर मूव तो दाएं और साउथ से नॉर्थ तो बाएं। इसी को फेरेल ने अपने शब्दों में बताया, जिसको बोलते हैं फेरेल का नियम या फेरेल्स लॉ। फेरेल का नियम, फेरेल का नियम क्या है, सरल शब्दों में बता दे रहा हूं। ये कहता है कि ये हाई प्रेशर है और ये क्या है, ये लो प्रेशर है। हवा यहां से इस तरफ आएगी। अगर धरती घूम ना रही होती तो ये बिल्कुल सीधी रेखा में आ जाती कि नहीं आ जाती?
है ना। सीधी रेखा में आ जाती कि नहीं आ जाती? बिल्कुल आ जाती, लेकिन धरती घूमने से कोरियोलिस फोर्स लग रहा है जो उसको क्या कर देगा, डाइवर्ज कर देगा, इसके रास्ते से उसको भटका देगा। यही बात फेरेल ने कही। फेरेल ने कहा कि अगर आप हाई प्रेशर की तरफ पीठ और लो प्रेशर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं, यानी कि हवा की बहने की दिशा में मुंह करके खड़े हो जाएं, है ना। हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर जा रही है, यानी कि आप हवा के बहने की तरफ मुंह करके खड़े हो गए, यानी कि अगर आप हाई प्रेशर की तरफ पीठ करके खड़े, इधर आपकी पीठ है, इधर आपका मुंह है, आपका चेहरा है, आपका फेस है, मुंह करके खड़े हो जाएं, तो उत्तरी गोलार्ध यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में हवा आपके दाईं ओर तथा साउदर्न हेमिस्फेयर में आपके बाईं ओर विक्षेपित या डाइवर्ज हो जाएगी। यही तो मैंने बताया अभी थोड़ी देर पहले, है ना। बोलिए,
Yes sir.
Yes sir.
कुछ और बताया था मैंने? यही तो बताया था, है ना।
नो सर, ये बता दो।
लेकिन उन्होंने उसको आपके हाथों की तरफ बता दिया, तो समझना थोड़ा सा आसान हो जाएगा इस नियम की वजह से कि हवा किधर जा रही है।
हम्म।
अब चलते हैं वापस से, ठीक है, इसको मैं साफ कर देता हूं। और जो विंड है, जो ट्रेड विंड्स हैं, जो वेस्टर्लीज हैं, वो आखिरकार क्यों वेस्टर्ली है, क्यों ईस्टर्ली है और उनके बहने की दिशा क्या है, वो समझ लेते हैं। ठीक, अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो इन दोनों में हाई प्रेशर कौन सा है, लो प्रेशर कौन सा है। ये लो प्रेशर है और ये क्या है,
High pressure.
High pressure है। हवा इधर से इधर चलेगी, यानी कि नॉर्थ से साउथ की तरफ चलेगी। अगर यहाँ पर धरती घूम ना रही होती तो ये हवा यहाँ से चलती और सीधे यहाँ पर आ जाती, आ जाती कि नहीं आ जाती?
हम्म। हम्म।
लेकिन धरती घूम रही है, कोरियोलिस फोर्स लग रहा है, जिसका हम लोगों ने अभी देखा, तो ये हवा मुड़ जाएगी, ये हवा विक्षेपित हो जाएगी। और अगर हम फेरेल के आसान से नियम के हिसाब से समझें और हाई प्रेशर की तरफ अपना पीठ कर लें और लो प्रेशर की तरफ अपना मुंह कर लें, हाई प्रेशर की तरफ अपना पीठ कर लें और लो प्रेशर की तरफ अपना मुंह कर लें, तो ये हवा किस तरफ डाइवर्ज होगी?
दाईं ओर।
दाईं ओर।
दाईं ओर। हमारा दायां किधर है? इधर है, है ना?
हम्म।
तो ये हवा कैसे हो जाएगी? यहां से यहां नहीं आएगी बल्कि यहां से इस तरफ चली जाएगी। चली जाएगी नहीं चली जाएगी? है ना, दाईं ओर चली गई। खड़े होके देखिए यहाँ पे, इधर अगर आपकी पीठ है, इधर आपका मुंह है, तो ये आपका बायां हुआ, इधर आपका दायां हुआ, हवा दाईं ओर मुड़ गई। क्लियर है?
जी सर।
ठीक। अच्छा, अगर हम साउदर्न हेमिस्फीयर में हैं, यहां पर हाई प्रेशर है, यहां पर लो प्रेशर है, तो अगर कोरियोलिस फोर्स ना होता, धरती घूम ना रही होती, तो यहां भी हवा को बिल्कुल सीधी रेखा में साउथ टू नॉर्थ आना चाहिए था, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। लेकिन दुर्भाग्य से धरती घूम रही है और धरती के घूमने से फिर से क्या लगेगा? कोरियोलिस फोर्स। और फेरेल का नियम क्या कहता है कि अगर आप हाई प्रेशर की तरफ पीठ करके लो प्रेशर की तरफ मुंह करके खड़े हो तो साउदर्न हेमिस्फीयर में हवा आपके किस हाथ की तरफ घूम जाएगी?
Left side.
Left side, यानी कि ये इधर चली जाएगी। चली जाएगी कि नहीं चली जाएगी? ठीक, चली गई। क्लियर है? किस नियम से? फेरेल के नियम से। अच्छा, हवा फेरेल के नियम से नहीं जा रही है, हवा तो अपने कोरियोलिस फोर्स की वजह से जा रही है। फेरेल ने क्या किया? उसको देखा, उसको समझा और उसको शब्दों में ढाल के हमको आसान भाषा में बता दिया, है ना। तो हवा अगर कहें कि फेरेल के नियम से चलती है, नहीं, हवा फेरेल के नियम से नहीं चलती, हवा को देखकर फेरेल ने यह नियम बनाया है। समझ गए आप लोग?
ठीक है, तो ये ये जो हवा है, अगर हम ये यहाँ वाले पोर्शन को देखें तो ये हवा नॉर्थ से साउथ की तरफ जाने की कोशिश कर रही है, लेकिन नॉर्थ से साउथ की तरफ जाने के बजाय ये नॉर्थ वेस्ट चली गई। कहाँ चली गई?
North west.
North और इधर वेस्ट है, नॉर्थ वेस्ट चली गई। नॉर्थ वेस्ट आ रही है तो किधर से आ रही है? सॉरी, नॉर्थ वेस्ट नहीं, साउथ वेस्ट चली गई। ये नॉर्थ वेस्ट से आ रही है, ये ऊपर से आ रही, ऊपर नॉर्थ है और नॉर्थ और ईस्ट है, तो नॉर्थ ईस्ट से आके ये कहाँ जा रही है? साउथ वेस्ट में जा रही है। ठीक है, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में यहाँ पर ये जो हवा है ये नॉर्थ ईस्ट से आके साउथ वेस्ट में जा रही है और यहाँ पर साउथ ईस्ट से आ रही है और जा रही है कहाँ? नॉर्थ वेस्ट में। दिशा में कोई कंफ्यूजन किसी को? देख लीजिए, समझ लीजिए अपने जितना कोशिश करके, फिर अगर नहीं आया तो मुझे बताइएगा कि क्या ये वाकई में नॉर्थ ईस्ट से आके साउथ वेस्ट जा रही है कि नहीं जा रही है, और ये साउथ ईस्ट से आके नॉर्थ वेस्ट जा रही है कि नहीं जा रही है। ये चीज आपको हजम हो जाए तो मुझे बताइए।
यस।
सभी को हो गई? ठीक है, क्लियर। यानी कि ये हवा अगर हम देखें मोटे तौर पर तो ये हवा ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रही है कि नहीं जा रही? ईस्ट से वेस्ट, ईस्ट से वेस्ट जा रही कि नहीं जा रही है? और वो हवा जो ईस्ट से वेस्ट जाती है उसको क्या बोलते हैं? पुरवाई या पूर्वा, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
ईस्टर्ली।
ईस्टर्ली। और वो ईस्टर्ली जो यहां पर बहती है उसको बोलते हैं क्या? Trade wind. Clear? पहले पड़ गया ये चीज? तो हम, मुझे लगता है कि हम लोग ये समझ गए कि ट्रेड विंड ईस्ट की तरफ क्यों बहती है और इसको ईस्टर्ली क्यों कहते हैं।
जी सर।
समझ गए ना?
जी सर।
यस सर।
ठीक, अब चलते हैं इसके बाद इसके ऊपर वाले इलाके में। यहां पर, यहां पर मुझे बता दीजिए कि ये क्या है? ये हाई प्रेशर बेल्ट है। ये क्या है? ये लो प्रेशर बेल्ट है, है ना? हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर बहेगी कि नहीं बहेगी?
इसको थोड़ा सा पतला कर लेते हैं, इससे हवा को बहने का रास्ता तो मिले कम से कम। ठीक है, तो हवा यहाँ से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहेगी, और अगर धरती घूम ना रही होती तो हवा सीधी रेखा में चल के अपनी मंजिल तक पहुँच जाती। लेकिन धरती घूम रही है और यहाँ पर फिर से क्या लगेगा, फेरेल का नियम, और ये कहेगा कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अगर आप हाई प्रेशर की तरफ पीठ करके और लो प्रेशर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हवा अपने किस तरफ घूम जाएगी,
राइट साइड में।
राइट साइड में।
हम्म,
ठीक है, राइट साइड में घूम जाएगी। ठीक है, और साउदर्न हेमिस्फीयर में किस तरफ घूम जाएगी,
लेफ्ट लेफ्ट में घूमेंगे, बाएं साइड में।
तो लेफ्ट में जाएगी ना?
साउदर्न हेमिस्फीयर में किस तरफ जाएगी,
लेफ्ट।
लेफ्ट में।
लेफ्ट।
साउदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट, और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट। ठीक है, ये हाई प्रेशर बेल्ट है और ये लो प्रेशर बेल्ट है। हम इधर पीट करके खड़े हो गए और इधर हमने मुंह कर लिया, तो हमारा दाहिना किधर है बताइए, ये ए साइड है या बी साइड है, किस तरफ होगा दाहिना?
बी साइड होगा।
बी साइड।
बी साइड होगा। तो हवा किधर मूव कर जाएगी,
हम्म, बी साइड।
इधर मूव कर जाएगी, ऊपर निकल गई, इस तरफ ये मूव कर जाएगी। देखिए आप लोग खुद बता रहे हैं, मैं कुछ नहीं कर रहा है ना, तो इसमें मेरा कोई योगदान नहीं है समझने समझाने में, इतना आसान है ये। ठीक, इसमें कोई समस्या इसके मूवमेंट में कि क्यों मूव कर रही है, समझ में आ गया ना?
नो। जी सर।
अच्छा, अब अगर नीचे आए तो ये हाई प्रेशर है और ये लो प्रेशर है। यहाँ भी वही आइडियल कंडीशन में ऐसे होना चाहिए था, लेकिन कोरियोलिस फोर्स की वजह से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये आपके किस हाथ की तरफ घूमेगी, लेफ्ट हैंड की तरफ घूमेगी। यानी कि अगर आप यहाँ पर पीठ करके खड़े हो जाएं और इधर मुंह करके खड़े हो जाएं तो लेफ्ट की तरफ घूम जाएगी, यानी कि इस तरफ।
घूमी कि नहीं घूमी?
हम्म।
ठीक, तो यहाँ पर अगर दिशा को देखें तो ये जो दिशा है यहाँ पर, ये जो इलाका, ये जो एरिया है, इसमें हवा कहाँ से कहाँ जा रही है? ऊपर की तरफ एक बार कोशिश करके बताइए।
West to.
ये जा रही है, नॉर्थ से आ रही है और नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रही है, लेकिन ये नॉर्थ वेस्ट से किधर जा रही है? साउथ ईस्ट की तरफ।
South east.
North west से जा रही है साउथ ईस्ट की तरफ, है ना। नॉर्थ वेस्ट से आई और साउथ ईस्ट में चली गई, नॉर्थ वेस्ट से आई साउथ ईस्ट में चली गई, यहाँ भी नॉर्थ वेस्ट से आई साउथ ईस्ट में चली गई। किसी को समस्या? सब समझ गए ना?
नो सर।
ठीक।
जी सर।
और ऐसे ही अगर हम यहाँ पर देखें तो ये हवा कहाँ से आ रही है? ये नीचे से ऊपर जा रही, नीचे होता है साउथ, ऊपर होता है नॉर्थ, और ये दाएँ हाथ से बाएँ हाथ की तरफ जा रही है, यानी कि ये वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रही है, यानी कि यहाँ पर ये जा रही है साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की तरफ जा रही है, हम्म, है ना। मोटे तौर पे कह दें यहाँ और यहाँ दोनों जगह ये हवा वेस्ट से किधर जा रही है?
ईस्ट। हम्म।
ईस्ट की तरफ। और वो हवा जो वेस्ट से ईस्ट की तरफ बहती है उसको क्या बोलते हैं? पछुआ या वेस्टर्ली। क्लियर? क्लियर? या हॉल्स लैटिट्यूड यहाँ भी डेवलप हो गया, शांति छा गया।
ठीक है सर।
ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई समस्या? सबको क्लियर है ना? मुझे बता दिए तब मैं आगे बढ़ूं, अदरवाइज फेरल का नियम दिमाग में है, बड़े आसानी से हो जाएगा। अरविंद जी क्लियर? अभिषेक जी आपको क्लियर है ना?
हाँ सर, कुछ कुछ मतलब आपने जो फेरल ने बताया वो तो रट तो गया, लेकिन सर इससे एक डाउट मुझे ये हो रहा था कि इसे अर्थ का रोटेशन है वेस्ट टू ईस्ट होता है।
हाँ। हम्म।
मान लीजिए सर हम ही लोग अर्थ हैं, इसे मोबाइल की तो हमने फेस कर रखा है अपना, ठीक है, तो जो रोटेशन है सर वो क्या कहते हैं left hand to right hand की तरफ जाएगा सर, लाइक अगर मतलब क्लॉकवाइज रहेगा कि एंटी क्लॉकवाइज रहेगा रोटेशन, थोड़ा एक चीज बताइए सर इसमें।
हम्म। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज छोड़िए, आप समझिए कि आप एक कार में बैठे हुए हैं, ठीक,
हाँ। सर वो कॉन्सेप्ट पता है मुझे कि अगर हम मूव करेंगे सर्कल से तो हम आउटवर्ड्स जाएंगे।
हाँ हाँ, इसको ऐसे ध्यान रखिए, आप इसको सुनिए मेरी बात, आप इसको ऐसे ध्यान रखिए कि आप जिस भी ऑब्जेक्ट में हैं उस ऑब्जेक्ट के मूव करने के अपोजिट डायरेक्शन में आप मूव करेंगे।
एक्चुअली में ठीक है।
ठीक, तो इन्होंने तो दाएं बाएं करके थोड़ा सा उसको वैसा कर दिया। यहां पर आप देखिए सिंपल सा है कि आप हमेशा वेस्ट की तरफ डाइवर्ट होंगे। ठीक है, उसको थोड़ा सा इन्होंने हम कॉम्प्लिकेट भी बोल सकते हैं, आसान भी बोल सकते हैं। ठीक है, क्योंकि यहां पर समझने के लिए वो आसान हो गया, और वैसे सिंपल टर्म्स में देखें तो वेस्ट की तरफ डाइवर्ट हो जाता है। ठीक, लेकिन यहां पर समझने के लिए हाई प्रेशर और लो प्रेशर में क्योंकि डायरेक्शंस बार बार चेंज हो रहे हैं, यहां पर हवा क्या जा रही है, यहां पर हवा साउथ से सॉरी नॉर्थ से साउथ जा रही है, यहां पर आ, नॉर्थ साउथ से नॉर्थ जा रही है। तो इस पोजीशन पर समझने के लिए कॉम्प्लिकेट ना होने पाए फेरेल ने चीजों को आसान कर दिया। ठीक है, इसको अकेले में बैठ कर एक बार समझने की कोशिश करेगा कि क्या है, उसके बाद नहीं आएगा तो फिर मैं क्लियर कर दूंगा इसको। ठीक अभिषेक जी,
ओके सर.
हाँ, अब हम लोग आते हैं पोल्स पर। पोल्स पर यहां पर देखिए ये हाई प्रेशर है और ये क्या है, लो प्रेशर। हवा किधर से किधर चलेगी, पोल्स से नीचे की तरफ चलेगी या नीचे से पोल्स की तरफ चलेगी?
पोल से नीचे आएगी।
पोल से नीचे की तरफ आएगी। ठीक है, तो यहां पर भी हवा फिर से यही सिचुएशन दोहराएगी क्योंकि ये इधर आ रही है। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये किधर की तरफ मूव कर जाएगी, ऐसे अपने दाएं हाथ की तरफ डाइवर्ट हो जाएगी। और यहां पर भी अगर हम लोग देखें तो यहां पर भी ये दाएं हाथ की तरफ डाइवर्ट हो जाएगी। फेरेल के नियम और कोरियोलिस फोर्स का जो कंसेप्ट हमने सीखा था उसके अकॉर्डिंग। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो हवा का डायरेक्शन क्या है, यहां पर भी वही है कि हवा हमारे पास साउथ वेस्ट से यहां पर नॉर्थ ईस्ट की तरफ जा रही है। और ऊपर अगर देखें, ऊपर अगर देखें यहां पर, तो यहां पर ऊपर नॉर्थ है और यहां पर नॉर्थ वेस्ट से इधर साउथ ईस्ट की तरफ जा रही है, यानी कि मोटे तौर पर हवा वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रही है, यानी कि कौन सी हवा है, वेस्टर्ली है या ईस्टर्ली है?
ईस्टर्ली है।
ये ईस्टर्ली है, यहाँ भी ईस्टर्ली है, यहाँ भी ईस्टर्ली है, यहाँ भी ईस्टर्ली है, लेकिन यहाँ पर जो ईस्टर्ली है उसको ट्रेड विंड बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर जो ईस्टर्ली है उसको बोलते हैं पोलर विंड।
सर वो नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट जाएगी ना? नहीं वो साउथ साउथ ईस्ट ठीक है सर।
हाँ आप सही कह रहे हैं, ये नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट जाएगी और ये साउथ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट जाएगी और ये ईस्ट से वेस्ट जा रही है इसलिए ईस्टर्ली है। बिल्कुल सही है, ठीक है, मेरा ही गलत था, सही है, ठीक है, क्लियर। कंफ्यूजन तो नहीं किसी को यहाँ पर मैंने गलत लिख दिया था? क्लियर है ना ये? फिर से लिख देता हूँ। हाँ, यहाँ पर पोल्स में ये क्या है, ये साउथ है और ईस्ट है, इधर से नॉर्थ की तरफ जा रही है और नॉर्थ की तरफ किस डायरेक्शन में, वेस्ट की तरफ, तो साउथ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट। और ऐसे ही ऊपर, और ऐसे ही ऊपर नॉर्थ से जा रही है साउथ की तरफ, लेकिन नॉर्थ में भी किस तरफ से, प्योर नॉर्थ से नहीं बल्कि नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट की तरफ, ठीक। और क्योंकि ये ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रही है इसलिए क्या हो गई, ईस्टर्ली हो गई, और इसको क्या बोलेंगे हम लोग, पोलर विंड बोलेंगे, ठीक है, क्लियर। मैं फिर से बता दूंगा, कंफ्यूजन है, जो वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाती है और जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाती है, वेस्ट से ईस्ट जाने वाले को बोलते हैं वेस्टर्ली और ईस्ट से वेस्ट जाने वाले को बोलते हैं ईस्टर्ली। तो ये ईस्टर्ली है और इसको क्या बोलेंगे, पोलर विंड बोलेंगे। तो हवा ईस्ट की तरफ जाएगी कि वेस्ट की तरफ जाएगी, आपको क्लियर हो गया ये,
यस।
फेरल्स लॉ क्लियर हो गया, ठीक है।
जी।
बाकी इसको थोड़ा सा एक बार देखिएगा, ये डायग्राम जो मैंने बनाया है कम से कम चार पांच बार बना के प्रैक्टिस करिएगा इसकी, चार पांच बार बना के इसकी प्रैक्टिस करिएगा। एक चीज थोड़ी सी मैं आपको और बता दूं कि ये जो मूवमेंट है ये कहां पर हो रहे हैं, ये धरती पर हो रहे हैं, ठीक है। थोड़ी सी एक चीज और देखिए, यहां पर क्या था, यहां पर यह हवा नीचे तो आ रही है लेकिन इसके पहले इसके पहले जो हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पर लो प्रेशर हाई टेम्परेचर की वजह से हवा उठी और ऊपर उठने के बाद ऊपर ऊपर जाके यहाँ पर क्या हो गई, बैठ गई। यहाँ पर ऊपर से आके क्या हो गई, यहाँ पर बैठ गई। तो ये हवा ऊपर जाके यहाँ पर बैठ रही है और फिर नीचे आके वापस यहाँ पर आ रही है। एक साइकिल जैसा नहीं बन रहा है, है ना?
Yes sir.
Cycle जैसा बन रहा है कि नहीं बन रहा है? ठीक है, तो ये एक साइकिल जैसा बन रहा है। इस साइकिल को हम लोग कल समझेंगे और इस साइकिल की वजह से कुछ शब्द हमारे सामने आएंगे, जैसे हेडली सेल, जैसे फेरल सेल, जैसे पोलर सेल।
पोलर।
वो इन साइकिल्स की वजह से हमारे सामने आएंगे, तो थोड़ा सा ध्यान रहे आपको, इसलिए मैंने यहाँ पर बता दिया। ठीक है, तो इसको डायग्राम को बनाइएगा एक बार। आ, वैसे तो आसान है, लेकिन अगर कहीं पर कंफ्यूज तो एक बार फिर से इसको देखिएगा, समझिएगा, चिंतन करिएगा, मनन करिएगा। वैसे बहुत आसान है। ठीक है, फिर हाँ जी,
सर सर यहाँ जो हम कह सकते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो कोरियोलिस फोर्स को डोमिनेट कर रही है। मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से मूवमेंट हो रहा है, कोरियोलिस फोर्स का यहाँ इफेक्ट कम हो रहा है।
एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से हाई प्रेशर और लो प्रेशर एरिया डेवलप हो रहे हैं। तो संगीता जी, ये जो बेल्ट, ये जो बेल्ट बनी है ना, ये बेल्ट बनी है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, और जब यहाँ पर बेल्ट के प्रेशर में डिफरेंस है, इस वजह से एक बेल्ट से दूसरी बेल्ट के बीच में चलेंगी हवाएं।
हवाएं जो मूव,
उन हवाओं में जो डाइवर्जन आ रहा है वो डाइवर्जन कोरियोलिस फोर्स की वजह से आ रहा है। यहां पर ये जो आपने बेल्ट देखी है, ये बेल्ट एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से है, और ये जो हवाएं चल रही हैं, ये हवाओं की जो विक्षेपण हो रहा है, जो डाइवर्जन हो रहा है, वो कोरियोलिस फोर्स की वजह से हो रहा है। दोनों अलग-अलग चीजें हैं संगीता जी।
तो कोरियोलिस फोर्स में तो हमेशा अ, ईस्ट टू वेस्ट जाएगी ना हवाएं सर।
कोरियोलिस फोर्स की वजह से डाइवर्जन होता है, और डाइवर्जन जनरल सेंस में हम कहते हैं कि डाइवर्जन वेस्ट की तरफ होता है। ठीक है, बिल्कुल वेस्ट की तरफ होता है, लेकिन यहां पर उसी कोरियोलिस फोर्स की वजह से जो नियम बनाया फेरेल में, उसने यहां पर प्रेशर बेल्ट के बीच में जो हवाएं चल रही हैं उनकी डायरेक्शन निकालने का तरीका बताया, जहां पर आ, कोरियोलिस फोर्स की वजह से डायरेक्शन तो वेस्ट की तरफ ही हो रहा है, लेकिन समझने में आसानी हो इसलिए उन्होंने ये बनाया नियम फेरेल ने कि जो डाइवर्जन होगा वो दाएं और बाएं हाथ में होगा। आप इसको ऐसे समझिए जरा, ऐसे समझिए, ठीक है, फेरल के नियम को थोड़ा सा कोशिश करके क्लियर करने की कोशिश करते हैं। ठीक, यहां पर, यहां पर इसको ऐसा समझिए कि धरती वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूम रही है। ठीक, तो धरती की जो चीजें होंगी वो किधर भागेंगी? वेस्ट की तरफ मुड़ेंगी। ठीक, अब आप इसको ऐसे समझिए कि जब आप नॉर्थ से साउथ जाएंगे तो आप किधर विक्षेपित कर जाएंगे? इधर की तरफ। यानी कि नॉर्थ से साउथ जाएंगे तो आपका विक्षेपण किस हाथ की तरफ होगा? अगर हम
दाएं राइट
राइट हैंड की तरफ।
इधर पीठ करें, इधर मुंह करें तो किस हाथ की तरफ हो रहा है?
राइट।
राइट हैंड, यानी कि दाएं हाथ की तरफ। और अगर हम साउथ से नॉर्थ जाएं तो भी इधर भागेंगे, लेकिन हमारा ये कौन सा हाथ हो जाएगा? बायां। तो फेरल को मारते हैं गोली। ठीक है, इसको ध्यान रखिए सिंपल सा कि अगर हम कि अगर हम नॉर्थ से साउथ जाएंगे या अगर हम साउथ से नॉर्थ की तरफ जाएंगे तो नॉर्थ से साउथ की तरफ मूव करने पे डाइवर्जन दाएं हाथ होगा और साउथ से नॉर्थ मूव करने पे डाइवर्जन बाएं हाथ होगा। ये आपको समझ में आई इस बात से?
Yes sir.
ठीक, क्लियर? भूलिएगा नहीं, वो वापस से ऊपर चलते हैं। यहां पर हम साउथ से नॉर्थ जा रहे हैं कि नॉर्थ से साउथ जा रहे हैं? हवा साउथ से नॉर्थ जा रही है कि नॉर्थ से साउथ जा रही है?
साउथ साउथ से नॉर्थ।
साउथ से नॉर्थ जाने पर दाएं मुड़ेगी कि बाएं मुड़ेगी?
लेफ्ट
बाएं मुड़ी, कोरियोलिस फोर्स काम कर रहा है, बाएं मुड़ी।
की तरफ।
अब यहां पर नीचे हम नॉर्थ से साउथ जा रहे हैं कि साउथ से नॉर्थ जा रहे हैं? यहां पर
ऊपर नॉर्थ से साउथ जा रहे हैं।
नॉर्थ से साउथ में कहां मुड़ेंगे, दाएं कि बाएं?
दाएं, राइट।
दाएं मुड़ी कि नहीं मुड़ी? है, ऊपर चलते हैं।
ये ये पछुआ वाले में थोड़ा सा था कंफ्यूजन।
क्या बोल रही हैं?
पछुआ वाले में था कंफ्यूजन, ठीक हो गया।
हाँ ठीक है ना। अभिषेक जी आपको भी मेरे ख्याल से थोड़ा क्लियर हो गया होगा,
जी सर।
है ना? क्लियर है ना आप?
हम्म।
सर एक बार ये बताइए सर, ये डोल ड्रम वाली सिचुएशन कैसे क्रिएट होती है, मतलब वहां पवनें क्यों नहीं चलेंगी?
देखिए यहाँ पर बेसिकली क्या हो रहा है डोलड्रम में, अभी इसको हम लोग जब अभी कल, अ, फेरल सेल वगैरह समझेंगे, अ, नीरू जी, तब ये ज्यादा क्लियर हो पाएगा। ठीक है, बेसिकली यहाँ पर इसको ऐसे अभी अभी इस लेवल पर समझ सकते हैं कि ये बेसिकली जोन ऑफ कन्वर्जेंस है। यहाँ पर ये नॉर्थ, अ, जो ईस्ट से जो हवाएं आ रही हैं और जो साउथ वेस्ट से हवाएं आ रही वो यहाँ पर कन्वर्ज होके आगे की तरफ बढ़ती हैं। ठीक है, जब ये कन्वर्ज करके आगे की तरफ बढ़ती हैं तो बीच वाला इलाका ऐसा हो जाता है जहां पर जनरली हवा मूव ही नहीं करती या बहुत कम मूव करती है या बहुत ही कमजोर हवाएं चलती हैं। इस बीच वाले इलाके में बहुत कमजोर हवाएं चलती हैं। इन कमजोर हवाओं के चलने की वजह से इसमें बहुत काम सिचुएशन, काम एटमॉस्फेयर हो जाता है, जहां पर बहुत शांत हवाएं रहती हैं, तेज हवाएं नहीं चलती, या तो चलेंगी ही नहीं या तो बहुत धीमे धीमे चलेंगी। इस तेज काम सिचुएशन की वजह से इसको बेल्ट ऑफ काम या डोलड्रम कहा जाता है। ठीक है, अभी जब हम यहाँ पर ये हैडली और फेरल सेल समझेंगे तब इसको मैं प्रॉपरली क्लियर कर पाऊंगा आपको उसको समझाने के बाद।
ओके सर। Okay sir.
ठीक है, तो बाकी लोगों को क्लियर ये चीजें, कोई डाउट तो नहीं आज की क्लास में? अच्छी तरीके से समझ में आ गया?
सर डाउट क्वेश्चन बस एक चीज इसी इसी डायग्राम में पूछनी है मुझे।
Yes sir.
हाँ बिल्कुल।
जैसे आप पोलर पे हाई प्रेशर है, फिर आपका लो प्रेशर, फिर हाई प्रेशर, फिर इक्वेटोरियल पे आपका लो प्रेशर है, ठीक है।
हाँ हाँ।
जब आप नॉर्थ टू साउथ आ रहे हैं, हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जो आपका विंड का डायरेक्शन है वो आप देखिए कैसे आपने बनाया है, ठीक है।
हम्म। हाँ।
अगर साउदर्न हेमिस्फीयर में जब हम लोग आ रहे हैं तो वहां पे जो विंड का डायरेक्शन है वो अपोजिट है, मतलब नॉर्दर्न नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की वजह से उसके अपोजिट है शायद, है ना।
हम्म।
तो आपने ये बताया था अभी जो इसमें हैंड के डायरेक्शन से ये वेस्ट से ईस्ट मूव कर रही है अर्थ, और आपने खड़े हुए अगर आप नॉर्थ से साउथ जा रहे हो, अच्छा मतलब यूनिवर्सल ट्रूथ, ठीक है समझ गया।
हम्म। देखिए मैंने मैंने बताया।
आपने यहाँ पे यूनिवर्सल ट्रूथ दिया है एक, कि अगर आप नॉर्थ टू साउथ जाओगे तो हमेशा आपकी जो हवाएं वो राइट हैंड पे मुड़ेंगी।
हाँ हाँ, ये मेरा नियम है।
अगर वो नॉर्दर्न, ठीक है, ओके,
ठीक है, ये फेरल का नियम तो दाएं और बाएं हाथ का था, मैंने कर दिया साउथ से नॉर्थ, पीठ वीट का झंझट ही खत्म।
ठीक है। और उसमें ये ध्यान रखना है हमें कि अगर नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में हम लोग हैं तो नॉर्थ टू साउथ में राइट ही मुड़ेगी हमेशा हवा, और अगर सदर्न हेमिस्फेयर है तो उसमें हमेशा लेफ्ट मुड़ेगी।
ठीक है। हम्म। हाँ
ठीक।
लेकिन विंड सर, विंड विंड जिधर से चल रही है उसके डायरेक्शन में ना, उसके राइट में मुड़ेगी ना।
हाँ, उसके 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 तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं तो
हम्म।
ठीक है, क्लियर।
तो जो जो विंड का डायरेक्शन है उसकी तरफ जहां से विंड स्टार्ट हो रही है वहां पे पीठ रहेगी और फेस रहेगा आपका अपोजिट उसका, है ना।
हाँ बिल्कुल, हवा की दिशा में हम चलेंगे।
ठीक है अभिषेक जी, कोई डाउट हो तो मैं भी क्लियर कर दूं फिर से।
ठीक है सर, क्लियर। नहीं सर, क्लियर है।
चलिए फिर मिलते हैं कल की क्लास में। ठीक, कोई डाउट हो दोबारा पढ़ने में तो फिर से क्लियर कर लेंगे। देखिए सौ बार डाउट होगा सौ बार बताऊंगा, ठीक है, इसमें कोई वो नहीं है, क्योंकि जब तक क्लियर नहीं होगा तब तक आपके पढ़ने का, मेरे पढ़ाने का कोई क्या बोलते हैं उसको, वो नहीं है। ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। तो पढ़िएगा फिर से।
इसकी रिकॉर्डिंग सर लास्ट में डाल दीजिएगा।
हाँ जी, रिकॉर्डिंग में डाल दूंगा, देख लीजिएगा उसको। चलिए फिर कल मिलते हैं, ठीक है, good night.
Good night sir.
Okay, good night sir.
Sunday का Sunday का संडे का टेस्ट, Sunday का टेस्ट सबको पता है ना?
Good night sir.
Yes sir.
Night sir.
हाँ जी, गुड नाइट।